नेक्स्ट एग्जांपल में तीन कॉन्सेंट्रिक कंडक्टिंग स्फीयर दिए हुए हैं। Concentric conducting sphere, concentric conducting sphere, radius R, two R, three R है और चार्ज इस पर क्यू माइनस टू क्यू और प्लस फोर क्यू है, प्लस फाइव क्यू। अब क्वेश्चन क्या है? Now sphere one and three are connected by conducting wire. अब अगर अपन वन एंड थ्री को कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट कर देते हैं तो हर एक स्फीयर पर चार्ज बताना है, ईच स्फीयर पे। तो वन और थ्री को जब हमने कनेक्ट किया तो इस दौरान टू जो है वो किसी से कनेक्टेड नहीं है, तो टू का चार्ज तो कहीं बदल ही नहीं सकता, डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं हो सकता क्योंकि वो किसी से जुड़ा ही नहीं है, तो उसका जो चार्ज है टू का वो तो सेम ही बना रहेगा, यानी कितना, माइनस टू क्यू। वन और थ्री में चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा तो टोटल चार्ज तो कंजर्व रहेगा, लेकिन तो क्यू और फाइव क्यू मिलाकर कितना हुआ, सिक्स क्यू। उस सिक्स क्यू में से इस पे कितना चार्ज आया, माना कि एक्स, माना कि वन पे पहले क्यू था, अब माना कि एक्स चार्ज है। अब अगर इस पर एक्स चार्ज है तो बाहर वाले पर कितना चार्ज हो गया, सिक्स क्यू माइनस एक्स, तो इस पर चार्ज है एक्स, इसका बदला नहीं इसलिए माइनस टू क्यू, और इस पर सिक्स क्यू माइनस एक्स। दो चीजों का हम यूज करते हैं, चार्ज कंजर्वेशन और पोटेंशियल का सेम होना। चार्ज कंजर्वेशन हमने यूज कर लिया, इस पर एक्स और इस पर सिक्स क्यू माइनस एक्स। अब पोटेंशियल का सेम होना यूज कर लेते हैं, तो वन और थ्री का पोटेंशियल सेम कर देते हैं। वन और थ्री का पोटेंशियल सेम करें तो वन का पोटेंशियल कितना बना, ये वन का पोटेंशियल जो बना है वो आया कितना, के वन का पोटेंशियल इस एक्स के कारण, तो कितना बनेगा, के एक्स अपॉन आर। वन का पोटेंशियल माइनस टू के कारण वो कितना बना, के माइनस टू क्यू अपॉन वन वाला पॉइंट कहाँ है, अंदर, अंदर वही पोटेंशियल होगा जो उसके सरफेस पर होगा, तो टू आर प्लस इस सिक्स क्यू माइनस एक्स के कारण, अच्छा इस सिक्स क्यू माइनस एक्स जो है इसका अंदर और बाहर मिलाकर चार्ज है। हर सरफेस का चार्ज हम इसलिए नहीं निकाल रहे हैं क्योंकि हम तो नॉन कंडक्टर से कर रहे हैं। नॉन कंडक्टर में हमें देखने की जरूरत नहीं है कि अंदर कितना बाहर कितना, हमें तो टोटल चार्ज में इंटरेस्ट है क्योंकि हर चार्ज का इफेक्ट पड़ेगा हर पॉइंट पर, तो नॉन कंडक्टर मानने का फायदा है, हर चार्ज का इफेक्ट पड़ेगा हर पॉइंट पर, तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जानने की जरूरत ही नहीं है। कंडक्टर में तो हमें देखना पड़ता कि इसकी इनर सरफेस पे कितना, आउटर पे कितना और किसका इफेक्ट आ रहा है वो देखना पड़ता। तो हम नॉन कंडक्टर की तरह लिख रहे हैं पोटेंशियल। तो सिक्स क्यू माइनस एक्स कारण अंदर वन पे पोटेंशियल लिखना है तो अंदर वही पोटेंशियल होगा जो उसकी सरफेस पर होगा, यानी कितना हो गया, के six Q minus X upon three R. अब ऐसे ही थ्री वाले का पोटेंशियल लिखे तो थ्री वाले पॉइंट का पोटेंशियल वन के कारण वो कितना बनेगा, के x upon three R plus इस माइनस टू के कारण कहाँ है, बाहर उठा के सेंटर पर रख दिया, कितना बना K minus two Q upon three R plus, और इस आखिरी वाले थ्री वाले कारण, आ, इसी के सरफेस का, यानी कितना K six Q minus X upon three R. इसमें दोनों तो कैंसिल हो गए, ये बचे, इसको सोल्व कर लो तो इससे एक्स क्यू बाई टू आ जाएगा, चेक कर लेना। तो एक्स की वैल्यू पता लग जाएगी, तो एक्स की वैल्यू यहाँ डाल देंगे, इससे हमें हर एक स्फीयर का चार्ज मिल जाएगा। अगर हमसे हर सरफेस का पूछा होता ना, जैसे पहले का पूछा होता तो हर सरफेस का हम बता सकते थे। पहले का देखो, क्यू में से इधर जीरो, यहाँ कितना क्यू, यहाँ क्यू तो सामने कितना माइनस क्यू, यहाँ minus Q, total minus two Q, तो बाहर कितना माइनस क्यू, यहाँ माइनस क्यू तो यहाँ कितना प्लस क्यू, यहाँ प्लस क्यू तो यहाँ कितना सिक्स क्यू। तो देखो वापिस से zero Q minus Q minus Q, यहाँ कितना प्लस क्यू, और बाहर कितना बचा फोर क्यू, टोटल मिलाकर कितना है फाइव क्यू, तो बाहर वाले पे कितना फोर क्यू। हर सरफेस पे चार्ज बताना हो अपने को तो बता सकते थे, लेकिन हमें इसमें जरूरत नहीं, इसलिए हमने वो नहीं बताया। हमें तो स्फीयर का पूछा था, तो स्फीयर का टोटल चार्ज हमने इस तरह से निकाल लिया। तो, अ, जैसे मान लो कि ये कंडक्टर है और तीन कंडक्टिंग स्फीयर और हैं, और इस पर चार्ज Q one, Q two, Q three, Q four है, और हम इस स्फीयर को ज्वाइन कर रहे हैं इस वाले स्फीयर से, इसको भी इससे ज्वाइन कर लिया, इसको भी इससे ज्वाइन कर दिया। तो अब चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होगा, तो हम इसको ऐसे बता सकते हैं कि माना कि यहाँ कुछ चार्ज एक्स बचा, अगर इस पर कुछ चार्ज एक्स बचा तो यहाँ कुछ ना कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड बचा रह जाएगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड बचा तो इन दोनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम नहीं हो पाएगा, और अगर इन दोनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम होना है तो ई जीरो होना चाहिए। ई जीरो होने के लिए इस पर कितना चार्ज बचना चाहिए, जीरो। अब जीरो बचना चाहिए तो इसका मतलब ये सारा क्यू वन यहाँ आ जाएगा। ऐसे यहाँ कुछ चार्ज बचा तो इन दोनों का पोटेंशियल सेम नहीं हो पाएगा, इसलिए ये सारा चार्ज यहाँ आ जाएगा, इसका सारा चार्ज यहाँ आ जाएगा। तो इन पर अब चार्ज जीरो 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 हो गया, और यहाँ सारा का सारा चार्ज इस पर आ गया Q one, Q two, Q three, और ऑलरेडी जो प्रेजेंट था वो क्यू फोर। इस तरह से हर सरफेस का चार्ज हम बता सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल में कॉन्सेंट्रिक कंडक्टिंग स्फीयर है, रेडियस आर और टू are वाले, इसका चार्ज माइनस क्यू है और इसका चार्ज थ्री क्यू है। और हमसे पूछा है कि कितना चार्ज फ्लो होगा अगर हम आउटर स्फीयर को ग्राउंड करें और इनर स्फीयर को ग्राउंड करें। फर्स्ट पार्ट करते हैं पहले, अगर आउटर स्फीयर को ग्राउंड करें, ग्राउंड करना यानी अर्थिंग करना, अर्थिंग करना यानी इस तरह से हमने इसको अर्थ से जोड़ दिया। अब देखो ये स्फीयर अर्थ से जुड़ गया तो इसका चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा, चार्ज रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, लेकिन क्या इसका मतलब इसका चार्ज भी जीरो हो जाएगा? ग्राउंड करने का मतलब चार्ज जीरो ना होता है क्या? नहीं, ग्राउंड करने का मतलब पोटेंशियल जीरो ना होता है। चार्ज तब जीरो होता है जब वो आइसोलेटेड हो, अकेला हो, लेकिन ये आइसोलेटेड तो है नहीं, इसका तो पास में पड़ोसी है, इसलिए इस पर कुछ ना कुछ चार्ज तो आ, रहेगा ही रहेगा। हम ये बता सकते हैं सोल्व करे बगैर कि इस पर जैसे चार्ज है माइनस क्यू अंदर वाले पर, इसका तो रिडिस्ट्रीब्यूट होगा नहीं क्योंकि किसी से जुड़ा ही नहीं है, तो इसके कारण यहाँ पोटेंशियल जो है वो नेगेटिव आएगा। अब टोटल पोटेंशियल को जीरो होना है, तो इस पर सोल्व करने के बाद पॉजिटिव चार्ज आने वाला है, ये हम पहले से ही बता सकते हैं। खैर सोल्व करते हैं। तो ये आइसोलेटेड नहीं है इसलिए इसका चार्ज जीरो नहीं हुआ। अर्थिंग करने का मतलब, ग्राउंड करने का मतलब पोटेंशियल का जीरो होना है। तो अर्थ और इसमें रीडिस्ट्रीब्यूशन हुआ होगा, तो माना इस पर चार्ज अब जो है कुछ एक्स आ गया। इसको पॉइंट वन नाम दे देता हूं मैं। तो पॉइंट वन यानी पॉइंट वन वाला जो स्फीयर है वो अगर ग्राउंडेड है तो उसका जो पोटेंशियल है वो कितना हो जाएगा, जीरो। तो potential of point one will become zero. अब वन वाले पॉइंट का पोटेंशियल जीरो हो जाएगा तो किस किस के कारण लिखे, दोनों कारण, तो इसके कारण पोटेंशियल कितना बनेगा, इसके लिए ये पॉइंट कहाँ है, बाहर, उठा के रख दो सेंटर पे, तो k माइनस क्यू चार्ज इस पर माइनस क्यू और अपॉन रेडियस यानी क्या टू आर प्लस इसी खुद वाले इसी स्फीयर कारण वो कितना बनेगा, के एक्स अपॉन टू आर बराबर जीरो। तो यहां से इसको इधर भेज दो तो के अपॉन टू आर से के अपॉन टू आर कट गया, तो एक्स बराबर कितना आ गया, क्यू। एक्स बराबर क्यू यानी इस पर चार्ज जो है वो क्यू आ गया। तो अगर हमने इसको ग्राउंड किया हुआ था आउटर सरफेस को, तो जो चार्ज है इस पर है माइनस क्यू और इस पर कितना आया प्लस क्यू। ये इसके टोटल चार्जेस हैं। मान लो हमसे हर सरफेस का चार्ज पूछे तो हम वही बता सकते हैं, इसकी इनर सरफेस पे कितना आएगा जीरो, टोटल कितना है माइनस क्यू, तो आउटर पे माइनस क्यू और सामने plus Q, summation Q in zero होना है तो, और ये प्लस क्यू तो आउटर पे जीरो क्योंकि टोटल मिलाकर चार्ज कितना है क्यू। तो हर एक सरफेस पे चार्ज अगर हम जानना चाहें तो माइनस क्यू और प्लस क्यू, ये है इसका फर्स्ट पार्ट। अब अगर अब इसके इनर स्फीयर को ग्राउंड करें अपन, तो इनर स्फीयर को ग्राउंड करने पर क्या होगा, इसके अंदर वाले स्फीयर का चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो माना कि इस पर चार्ज अब एक्स है, लेकिन बाहर वाले का तो डिस्ट्रीब्यूशन होगा नहीं, तो उसका जो चार्ज है वो है थ्री क्यू। अब इस पर एक्स है और इस पर थ्री क्यू है, और अब हमें एक्स की वैल्यू निकालनी, मान लो इस पॉइंट का टू नाम दे दिया अपन ने, तो टू का जो पोटेंशियल है वो कितना हो जाएगा जीरो। तो पोटेंशियल ऑफ टू जीरो क्यों, क्योंकि वो ग्राउंडेड है इस कारण से। क्या एक्स का साइन बता सकते हो? हाँ, क्योंकि पोटेंशियल जीरो होना है तो इस थ्री के कारण यहाँ पॉजिटिव आएगा, तो इसके कारण यहाँ नेगेटिव आना चाहिए, तो इसका मतलब एक्स का साइन नेगेटिव आने वाला है। वैल्यू तो हम इससे सोल्व करके बता देंगे। तो टू का पोटेंशियल लिखें पहले, तो इस एक्स के कारण कितना बनेगा के एक्स अपॉन आर, रेडियस इसकी आर है, इस पे चार्ज एक्स है, तो के एक्स अपॉन आर। अच्छा, इसको ग्राउंड करके दिखाने का मतलब अंदर की तरफ दिखाएं या बाहर की तरफ ऐसे, तो किधर भी दिखा दो, उससे फर्क नहीं पड़ता कि भाई अंदर की तरफ दिखाया है बाहर की तरफ, है ना। स्फीयर को ग्राउंड किया है यानी किसी को करंट लगाना हो तो इधर हाथ लगाओ चाहे इधर, एक ही बात है। तो ऐसे ही यहाँ ग्राउंड इधर की तरफ करो या इधर, एक ही बात है। तो इसका पोटेंशियल लिख रहे थे अपन टू का, कितना बना के एक्स अपॉन आर प्लस इस थ्री क्यू कारण कितना बना, थ्री क्यू कारण के three Q upon two R. अंदर के किसी पॉइंट का वही पोटेंशियल होता है जो उसकी सरफेस का होता है। इसको हमने जीरो के बराबर कर दिया, तो यहां से ये आ गया अपने पास के x upon R equal to minus K three Q by two R. ये आर कैंसिल हो गया, के कैंसिल हो गया, तो एक्स की जो वैल्यू है वो किसके बराबर आ गई, minus three Q by two. ये एक्स बराबर आ गया minus three Q by two.
ये इस वाले का चार्ज आ गया। अच्छा, अगर हमसे पूछे कि बताओ अर्थ से कितने इलेक्ट्रॉन चल करके आए, तो अपन जानते हैं कि Q बराबर क्या होता है, Q बराबर एन ई। तो ऐसे ही इस X को किसके बराबर कर दें, एन ई के। इलेक्ट्रॉन का चार्ज माइनस में होता है, तो ये चार्ज माइनस में है, जैसे इस पर चार्ज कितना था, माइनस क्यू, और अब कितना हो गया है, minus three Q by two. तो बताओ एडिशनल कितना चार्ज एक्स्ट्रा अर्थ से आया होगा, तो अर्थ से minus Q by two charge और आया होगा, ताकि इसका चार्ज जो है वो कितना हो गया, minus three Q by two. तो एडिशनल एक्स्ट्रा जो चार्ज अर्थ से आया है वो कितना आया है, वो आया है माइनस क्यू बाई टू। तो क्यू बराबर एन ई करना चाहें तो माइनस क्यू बराबर एन, और ई का नाम माइनस ई इसलिए क्योंकि इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव है, इस कारण से माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। और अगर हमें पता लगाना है एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने गए हैं, तो एन बराबर कितना हो गया, क्यू बाय टू ई। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की वैल्यू भी अपन इस तरह से बता सकते हैं। तो जिसको हमने ग्राउंड किया है उसका पोटेंशियल हमें जीरो कर देना है, इस तरह से सवाल करेंगे अपन। नेक्स्ट पार्ट जो इस कंडक्टर में है वो है infinite long conducting sheet. Infinite long non conducting sheet हमने देखी थी, नॉन कंडक्टर जब हमने पढ़ा। uh, अब हम इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट देखेंगे। कंडक्टर नॉन कंडक्टर में क्या फर्क है? नॉन कंडक्टर में चार्ज मटेरियल के इनसाइड भी प्रेजेंट हो सकता है, उसके सरफेस पर भी प्रेजेंट हो सकता है, जबकि कंडक्टर को दिया गया सारा चार्ज उसकी सरफेस पर ही प्रेजेंट होता है। तो अब इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट आने पर क्या होगा कि जो भी चार्ज होगा वो सारा का सारा उसके सरफेस पर प्रेजेंट होगा। तो ये इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट एक शीट एक ऐसे इस तरह से, जैसे बोर्ड एक इनफाइनाइट लॉन्ग शीट की तरह से ले सकते हैं, ऐसे ये शीट जैसे ये वाली शीट है तो ये उधर ऊपर तक है, इधर की तरफ इधर तक है, तो ये इनफाइनाइट लॉन्ग शीट की तरह से हम इसको ले सकते हैं। थिकनेस बिल्कुल नेग्लिजिबल है, तभी हम इस पे सिग्मा डिफाइन कर रहे हैं, अदरवाइज हमको रो डिफाइन करना पड़ता वॉल्यूम के हिसाब से। तो अगर हमने इसको कुछ चार्ज दिया है क्यू, तो वो चार्ज कहाँ पर रहेगा? अब क्या है कि देखो बीच में से कितना ही पतला हो, लेकिन जहाँ मटेरियल है वहाँ तो चार्ज हो नहीं सकता। चार्ज कहाँ पर आ जाएगा? उसके सरफेस पर। तो चार्ज उसके सरफेस पर आएगा, तो इधर सरफेस पर चार्ज होगा, इधर सरफेस पर चार्ज होगा, और बीच का जो पोर्शन है वहाँ पर मटेरियल तो है लेकिन वहाँ चार्ज नहीं होगा। इसका मतलब जो सारा चार्ज क्यू है वो ए एरिया इधर और ए एरिया इधर, यानी कितने एरिया में आ जाएगा वो? टू ए एरिया में। बीच वाले पोर्शन में चार्ज क्यों नहीं आया? क्योंकि वहाँ मटेरियल है। इसकी विड्थ बहुत कम है, बहुत कम। जैसे सरफेस टेंशन में आपने देखा था कि सरफेस होती है फिर बल्क होता है। अब जहाँ बल्क है वहाँ सरफेस टेंशन फोर्स नहीं लगा करता था। सरफेस सरफेस और बीच में, हालाँकि सोप बबल की विड्थ कितनी कम, लेकिन सरफेस टेंशन वाइज वो एक अच्छी खासी विड्थ है, क्योंकि सरफेस टेंशन का इफेक्ट 10 मोलिकुलर डायमेंशन तक ही आता था। इस कारण से हम सोप बबल में दो सरफेस बोला करते थे। ऐसे ही ये जो शीट है अगर इनफाइनाइट लॉन्ग तो इसकी विड्थ बहुत ही कम है, थिकनेस बहुत ही कम है, लेकिन जो भी चार्ज है वो सारा का सारा इसके सरफेस पर इधर और इधर। तो क्यू चार्ज जो है वो कितने एरिया में है? एरिया इधर और एरिया इधर। इसका मतलब सिग्मा कंडक्टिंग डिफाइन करना चाहें अगर अपन, तो सिग्मा कंडक्टिंग किसके बराबर बनेगा? क्यू चार्ज टू एरिया में है, ए इधर वाला और ए इधर वाला। तो क्यू चार्ज टू एरिया में है तो क्यू अपॉन टू ए, ये सिग्मा कंडक्टिंग हो गया। नॉन कंडक्टिंग में क्या होता था? नॉन कंडक्टिंग में आ, और कंडक्टिंग में क्या फर्क है? नॉन कंडक्टिंग में जहाँ शीट है वहीं पर चार्ज हो सकता था। जैसे ये प्लस प्लस चार्ज की लेयर बना दी अपन ने ऐसे, प्लस प्लस चार्ज की लेयर। अब ये जो शीट है, ये वाली शीट, इसमें ये वाला जो प्लस है वो आप इधर आके भी देख सकते हो, यही वाला प्लस इधर इस प्लस से हेलो किया और इसी प्लस से इधर आके भी हेलो कर सकते हो। जबकि इस वाले में इधर जो प्लस है वो इधर आके नहीं देख सकते हो आप, क्योंकि बीच में जो है मटेरियल आ गया है, मटेरियल आ गया इस कारण से उधर चार्ज है इधर चार्ज है, लेकिन बीच में मटेरियल है कंडक्टर के केस में। तो जो प्लस इधर से देखा उसे उधर जाके हेलो नहीं कर पाओगे, क्योंकि उधर से दिखेगा ही नहीं, उधर अलग प्लस दिखेगा। लेकिन कंडक्टिंग में जो चार्ज जहाँ है वही मटेरियल है, इसलिए जो प्लस है ये वाला प्लस ये इधर से भी दिख रहा है, यही चार्ज की लेयर है, ये प्लस इधर से भी दिख रहा है, और इसको उधर जा करके उधर से भी हेलो करो तो उधर से भी इधर यूँ करके हेलो कर देगा हेलो। तो इसका मतलब क्यू चार्ज यहाँ पर ए एरिया में है, क्योंकि जहाँ चार्ज है वही मटेरियल है। तो इस कारण से क्यू चार्ज ए एरिया में है यहाँ पर infinite long non conducting sheet में, इसलिए सिग्मा नॉन कंडक्टिंग कितना डिफाइंड हुआ? क्यू बाई ए। अब हमने जब डेरिवेशन किया था, सॉलिड या आंसर निकाला था सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर का, तो हमने क्या कहा था? सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर का आंसर निकालने के दौरान हमने कहा था जैसे ये है सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर, तो हमने कहा कि ऐसा करेंगे आंसर निकालने के लिए हम इसको इक्वलेंटली होलो स्फीयर में मान लेंगे, होलो स्फीयर के बराबर मान लेंगे, क्योंकि कंडक्टर पे जो भी चार्ज होता है वो सारा का सारा कहाँ पर होता है? उसके सरफेस पर, तो अंदर का तो मटेरियल ही बेकार है। तो ऐसा करें कि अगर हम इसको यहाँ से मटेरियल मिटा दें, जैसे मान लो यहाँ मटेरियल था भी तो यहाँ से मटेरियल हटा दें तो भी आंसर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब एक solid conducting sphere equivalent to, equivalent to क्या? होलो नॉन कंडक्टिंग स्फीयर। अब होलो कंडक्टिंग नॉन कंडक्टिंग दोनों एक जैसे, लेकिन क्या है कि हम होलो कंडक्टिंग नॉन कंडक्टिंग दोनों एक जैसे, लेकिन हम होलो नॉन कंडक्टिंग की तरह से क्यों ले रहे हैं इसको? होलो नॉन कंडक्टिंग की तरह इसलिए से ले रहे हैं क्योंकि नॉन कंडक्टर होने पर हमें चिंता नहीं होती है। इस कारण से जो है जब दोनों का आंसर एक जैसा है तो क्यों ना उसको नॉन कंडक्टर बोला जाए। ऐसे के ऐसे ही हमने पहले जब ऐसे ये स्फीयर बनाया था ऐसे और यहाँ मटेरियल था, तो हमने कहा कि इसका आंसर बताने के लिए ऐसा करो कि है तो ये कंडक्टर, ये कंडक्टर, पर इक्विवेलेंटली आप इसको नॉन कंडक्टर की तरह मान सकते हो, और जहाँ मटेरियल है ये वाला उसे हटा दो यहाँ से, ये मटेरियल हटा दिया अपन ने। अब ये मटेरियल हटाने के बाद जो है यहाँ पर सिर्फ ये स्फीयर स्फीयर ही बचा रह गया। तो नॉन कंडक्टर की तरह मानने से क्या है कि इसका जवाब देना आसान हो जाएगा। और हमने कुछ नॉन कंडक्टर के आंसर निकाल रखे हैं तो उनका यूज भी कर सकते हैं। तो ऐसे ही जो हमने ये infinite long non conducting sheet का आंसर निकाल रखा है, वैसे ही इसका भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर बीच में से यहाँ से मटेरियल मिटा दें, ये वाला ये मटेरियल मिटा दें तो ये जो कंडक्टिंग शीट है, ये जो कंडक्टिंग शीट है, हम इसे किसके इक्विवेलेंट ले लेंगे, हम इसे ले लेंगे equivalent to two non conducting sheet, दो नॉन कंडक्टिंग शीट के equivalent, equivalent to two non conducting sheet, दो नॉन कंडक्टिंग शीट के इक्विवेलेंट हम इसको ले लेंगे। तो उसे क्या है, नॉन कंडक्टिंग शीट वाला आंसर ही यूज कर लेंगे अपन। अच्छा बताओ, इस कंडक्टिंग शीट में पॉइंट टू जो कंडक्टर के अंदर है वाली पोजीशन पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, टू वाली पोजीशन पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। तो टू पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो करते हुए हम Q1 और Q2 का जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसका Q1 Q2 का अमाउंट कितना है वो बता सकते हैं कि Q में से इधर कितना Q1 आया और इधर कितना Q2 आया। अच्छा Q1 Q2 क्या है, ये जो इनफाइनाइट लॉन्ग शीट है इसमें Q जब हमने टोटल चार्ज दिया उसमें से इधर वाली साइड पर कितना आया Q1 और इधर वाली साइड पर कितना आया Q2, तो Q1 Q2 कितना होगा। ये जो कंडक्टिंग शीट है आइसोलेटेड है, आसपास और कोई भी चार्ज नहीं है। तो या तो हम डायरेक्टली बता सकते हैं कि जब आसपास कोई चार्ज नहीं है तो ये जो इनफाइनाइट लॉन्ग शीट है इसकी जो दोनों साइड हैं वो आइडेंटिकल हैं, तो सिमेट्री से दोनों तरफ आधा आधा चार्ज आएगा, यानी Q1 और Q2 दोनों Q by two के बराबर होंगे। और आप चाहो तो टू पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो करके कर सकते हो। तो जैसे अपन टू पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो करें, टू क्या है, टू एक कंडक्टिंग शीट है का के अंदर वाला पॉइंट है, तो कंडक्टर के अंदर रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, जीरो। तो टू वाले पॉइंट पर Q2 कारण इलेक्ट्रिक फील्ड किधर बनेगा, इधर की तरफ, कितना होगा उसका value Q2 upon two epsilon zero, है ना। इसको अपन ने इक्वलेंट टू बना दिया टू नॉन कंडक्टिंग शीट के, जिसमें इधर वाली साइड पर चार्ज है, यहाँ तो मटेरियल था तो यहाँ कोई चार्ज था नहीं, इधर वाली साइड पर चार्ज है और ये वाली साइड का चार्ज है Q2 और ये वाली साइड का चार्ज क्या है Q1, और एक पॉइंट टू जो है वो ये वाली पोजीशन पर है और एक पॉइंट वन बाहर वाली पोजीशन पर है। तो टू वाली पोजीशन पर हम इलेक्ट्रिक फील्ड को जीरो कर रहे हैं। तो टू पर इलेक्ट्रिक फील्ड Q2 कारण कितना आएगा इधर की तरफ, Q2 upon two A epsilon zero, और Q1 कारण इधर की तरफ कितना आएगा, Q1 upon two A epsilon zero. तो दोनों को बराबर कर दें तो Q2 upon two epsilon zero बराबर Q1 upon two epsilon zero, क्योंकि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। तो यहां से हमें पता लग गया कि Q1 बराबर क्या है Q2। तो ये हमने डायरेक्टली बोल दिया था कि ये कंडक्टिंग शीट आइसोलेटेड है, यानी दोनों साइड इसकी आइडेंटिकल हैं, कोई कारण नहीं कि दोनों तरफ अलग अलग चार्ज आए। तो डायरेक्टली हम बोल सकते थे कि Q1 बराबर Q2 होगा, और चूंकि Q1 plus Q2 मिला करके Q के बराबर है, इस कारण से Q1 बराबर Q2 डाल दे तो Q1 और Q2 दोनों की वैल्यू जो है वो किसके बराबर आ गई अपने पास, Q by two के। तो यहां से अपने को Q1 और Q2 की जो वैल्यू है वो भी पता लग गई। अब इसके बाद अगर हम पता लगाना चाहते हैं कि वन पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, वन वाली पोजीशन जो है उस पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, तो ई एट पोजीशन वन लिखना चाहें तो क्या बनेगा वन वाली पोजीशन पर, Q1 के कारण इधर की तरफ और Q2 के कारण भी इधर की तरफ। ये किस आधार पे लिख रहे हैं अपन, बताओ। इस कंडक्टिंग शीट को अपन ने किसके बराबर माना है? दो नॉन कंडक्टिंग शीट के बराबर, यानी एक ये वाला सरफेस और एक ये वाला सरफेस। बीच का जो मटेरियल है वो तो हटा दिया अपन ने, मिटा दिया उसको कि मटेरियल का कुछ काम ही नहीं है क्योंकि वहां तो रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। तो अब हमारे सवाल में जब हमें किसी पोजीशन पर आंसर निकालना है, जैसे हमें टू पर इलेक्ट्रिक फील्ड लिखना है, तो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड Q1 के कारण जब हम लिखने जा रहे हैं तो हमने नॉन कंडक्टिंग शीट वाला फॉर्मूला ही यूज कर लिया, क्योंकि एक कंडक्टिंग शीट को हमने दो नॉन कंडक्टिंग शीट के इक्विवेलेंट माना है। तो ये नॉन कंडक्टिंग शीट के फॉर्मूले से अपन ने Q1 Q2 में रिलेशन निकाला, उसी के मदद से वन वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने। तो वन वाले पॉइंट पर Q1 के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आएगा, वो आया Q1 upon two epsilon zero. Q2 कारण कितना आया, Q2 upon two epsilon zero. Total मिलाकर कितना हो गया, Q1 plus Q2 upon two epsilon zero, यानी Q upon two A epsilon zero. तो वन वाले पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड आया वो Q upon two epsilon zero आया कंडक्टिंग शीट के लिए। अच्छा बताओ, नॉन कंडक्टिंग शीट के लिए क्या आंसर हुआ करता था इलेक्ट्रिक फील्ड का? नॉन कंडक्टिंग शीट के लिए Q के टर्म्स में आंसर हुआ करता था, नॉन कंडक्टिंग शीट के लिए Q upon two A epsilon zero. तो आप देख सकते हैं कि Q के टर्म में जो आंसर है नॉन कंडक्टिंग शीट का और कंडक्टिंग शीट का एक जैसा है, यानी हमें याद रखना आसान रहेगा कि दोनों का आंसर ही एक जैसा आया है। तो आंसर एक जैसा इसलिए आया क्योंकि जब हमने उसको कंडक्टिंग शीट को दो नॉन कंडक्टिंग शीट के बराबर किया तो दोनों का जो इंडिविजुअल इलेक्ट्रिक फील्ड आया, उन दोनों का जब हमने समेशन किया तो टोटल वैल्यू उसी के बराबर आ गई। लेकिन बताओ कि जो सिग्मा की वैल्यू होती है कंडक्टिंग शीट और नॉन कंडक्टिंग शीट, वो दोनों के लिए सेम होती है कि अलग अलग होती है? वो अलग अलग होती है। क्यों होती है? क्योंकि कंडक्टिंग शीट में जो चार्ज है वो दोनों साइड पर है, तो क्यू चार्ज जो हमने दिया है ये वाला, वो ए और ए टू ए एरिया में है, जबकि नॉन कंडक्टिंग शीट में तो जहां मटेरियल है, जहां मटेरियल है वहीं चार्ज है। अब जहां मटेरियल है वहीं चार्ज है, यानी यूं इधर उधर नहीं बटा हुआ है, बस ये एक, क्योंकि रो तो है नहीं जो उसकी विड्थ हो, सिग्मा है, सिग्मा है तो बहुत पतली शीट से बना है, तो बहुत पतली है तो जहां चार्ज है वही मटेरियल है, इस कारण से ये प्लस इधर से भी दिख जाएगा और इधर से भी दिख जाएगा। नॉन कंडक्टिंग वाले केस में तो सिग्मा नॉन कंडक्टिंग की जो वैल्यू है वो क्यू बाई ए है। अब किसी को लगे बहुत पतला है तो फिर इसमें ऐसा क्यों नहीं, कितना ही पतला हो लेकिन जहां मटेरियल है वहां चार्ज हो नहीं सकता कंडक्टर में, इसलिए चार्ज तो कंडक्टर में दो साइड में ही बट जाएगा, और इसलिए सिग्मा कंडक्टिंग की value Q by two A आ गई। अब Q charge total two area में तो ऐसे लिख दो क्यू बाई टू ए, या चाहो तो ऐसे लिख दो कि दोनों side Q by two Q by two charge आ गया, तो किसी भी एक साइड की बात करें, किसी भी एक साइड पर, एक साइड पर Q by two charge area में तो बन जाएगा कितना, क्यू बाई टू ए।
तो नॉन कंडक्टिंग शीट में सिग्मा के टर्म में क्या आंसर आया करता था? क्यू बाई ए को लिख दे अगर अपन सिग्मा सिग्मा नॉन कंडक्टिंग का नाम सिग्मा लिखूं तो क्या आंसर आया करता था? Sigma by two epsilon zero. और कंडक्टिंग शीट में सिग्मा के टर्म में क्या आंसर आया? तो ये अपन ने कंडक्टिंग शीट का जो आंसर निकाला, क्यू के टर्म में जो था Q by two A epsilon zero, उसमें हमने क्यू बाई टू ए की वैल्यू जो है वो सिग्मा डाल दी। तो क्यू बाई टू ए की जगह वैल्यू सिग्मा डाल दी तो कितना हो गया? Q by two A sigma, तो सिग्मा बाई एप्सिलॉन ज़ीरो हो गया। तो आप देख सकते हैं कि सिग्मा के टर्म में दोनों का आंसर जो है वो अलग अलग आया है। सिग्मा कंडक्टिंग है अगर, कंडक्टिंग शीट है अगर, तो सिग्मा बाय एप्सिलॉन ज़ीरो, और नॉन कंडक्टिंग शीट है तो sigma by two epsilon zero. कभी अगर ऐसा है, कभी अगर ऐसा है कि आपके पास आ, ये आ, कर सकते हो आप कि क्यू और सिग्मा में से कुछ भी यूज कर सकते हो, तो फिर आप क्या पसंद करोगे यूज करना? क्यू। क्यों? क्योंकि क्यू के फॉर्म में दोनों का आंसर एक जैसा है, तो हमें चिंता नहीं रहेगी कि हम जो है कंडक्टिंग शीट का यूज कर रहे हैं, मतलब कंडक्टिंग शीट या नॉन कंडक्टिंग, जल्दीबाजी में कुछ मिस भी हो गया तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि दोनों के लिए क्यू के फॉर्म में फॉर्मूला एक जैसा है। अच्छा, कभी-कभी सवालों में ये नहीं बताते कि शीट कौन सी है, बस ये बोल दिया कि infinite long sheet is placed as shown, पर ये नहीं बताया कि ये इनफाइनाइट लॉन्ग शीट कंडक्टिंग है या नॉन कंडक्टिंग। तो जब कुछ नहीं कह रखा हो तो बाय डिफॉल्ट हम उसे नॉन कंडक्टिंग लेंगे। जो भी चीज स्फीयर वगैरह जो भी दे रखे हैं उसमें अगर हमें किसी भी तरह से नहीं पता लग रहा है कि कैसा मटेरियल है, तो वहां हम उसे नॉन कंडक्टिंग शीट की तरह से ही या नॉन कंडक्टिंग मटेरियल की तरह से ही लिया करेंगे। तो फाइनली नॉन कंडक्टिंग शीट हो चाहे कंडक्टिंग शीट हो, क्यू के टर्म में दोनों का आंसर एक जैसा है, Q upon two epsilon zero, लेकिन सिग्मा की वैल्यू ही अलग अलग है, इसलिए सिग्मा के टर्म्स में आंसर दोनों का अलग अलग है। Infinite long non conducting sheet में आंसर जो है वो क्या है? Sigma by two epsilon zero. और इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट में क्या आंसर है? इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट में सिग्मा बाई एप्सिलॉन ज़ीरो। तो ध्यान रखें, इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट का आंसर जो है वो सिग्मा के टर्म में सिग्मा बाय एप्सिलॉन ज़ीरो। हाँ, छोटा सा एग्जांपल है, जैसे चार्ज क्यू हमने दिया, एक शीट जो नॉन कंडक्टिंग है और एक शीट जो कंडक्टिंग है, और ऐसे ही सिग्मा दिया हमने नॉन कंडक्टिंग शीट और conducting sheet, obviously infinite long, और हमें अब इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बतानी है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर कितना होगा? Q by two A epsilon zero, और यहाँ वाले केस में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा? Q by two A epsilon zero, यानी क्यू के टर्म में आंसर दोनों का एक जैसा है ना। और सिग्मा के लिए बोलना चाहें तो सिग्मा के लिए इसका आंसर कितना? Sigma by two epsilon zero, non conducting sheet के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड, और इसके लिए आंसर कितना? सिग्मा बाय एप्सिलॉन ज़ीरो। तो सेम क्यू देने पर इलेक्ट्रिक फील्ड का आंसर एक जैसा आएगा कंडक्टिंग और नॉन कंडक्टिंग दोनों शीट में, लेकिन सेम सिग्मा देने पर नॉन कंडक्टिंग शीट में electric field sigma by two epsilon zero और कंडक्टिंग शीट में सिग्मा बाय एप्सिलॉन ज़ीरो है, यानी ज्यादा किसमें आया? कंडक्टिंग शीट में। कारण क्या है? अगर क्यू सेम है तो सिग्मा डिफरेंट है, और अगर सिग्मा सेम है तो फिर क्यू डिफरेंट होगा। जैसे सिग्मा सेम है, जैसे सिग्मा नॉन कंडक्टिंग भी सिग्मा है, तो उस वाले केस में क्यू कितना आएगा? क्यू बराबर आ जाएगा सिग्मा इंटू ए। और सिग्मा कंडक्टिंग भी सिग्मा है तो उस वाले केस में क्यू कितना आ जाएगा? उस वाले केस में कितना आ जाएगा? सिग्मा इंटू टू ए। तो देखो सिग्मा सेम होने पर कंडक्टिंग शीट में दुगना क्यू आ रहा है, और ज्यादा क्यू आ रहा है, दुगना क्यू आ रहा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी दुगना आएगा। तो क्यू सेम होने पर सेम, सिग्मा सेम होने पर डिफरेंट, और किसमें ज्यादा? कंडक्टिंग शीट में ज्यादा। नेक्स्ट एग्जांपल में इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट दे रखी है दो, एक इनफाइनाइट लॉन्ग शीट ये वाली है, एक ये वाली है, और इस पर चार्ज टू क्यू है, इस पर चार्ज माइनस क्यू है, एरिया ए है। इनफाइनाइट लॉन्ग फिर भी एरिया ए इसलिए क्योंकि इनफाइनाइट एक रिलेटिव टर्म है कि बिल गेट्स के पास संपत्ति जो है वो एक मजदूर के लिए तो इनफाइनाइट जैसी ही है, है ना, पर उसकी कैलकुलेशन की जा सकती है बिल गेट्स की संपत्ति की, लेकिन मजदूर के लिए इनफाइनाइट जैसा है। तो ऐसे कैसे एरिया जैसे एक ये जैसे बोर्ड है और ये मान लो कि ऊपर 100 मीटर तक है और इधर भी 100 मीटर तक है, तो चींटी के लिए वो बहुत बड़ा सा है, काफी ज्यादा एरिया है उसका। तो इनफाइनाइट एक रिलेटिव टर्म है, है ना। तो आ, इसलिए अपन एरिया ए शब्द डिफाइन कर देते हैं। आ, तो इसमें क्या करना है अपने को कि इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट ऐसे रखी हुई इस तरह से, और ये जो ऐसे रखा हुआ है इस तरह से, ये वाई जेड प्लेन है और ये एक्स एक्सिस है, ये वाली साइड एक्स एक्सिस। तो हमें पता लगाना है find electric field at point B C and D, B C और डी पर इलेक्ट्रिक फील्ड, और आ, हर एक सरफेस पर चार्ज, यानी इधर कितना आएगा, इधर कितना आएगा, आ, इधर कितना, इधर कितना। तो क्या वो आधा आधा नहीं आएगा, इधर कितना इधर कितना? नहीं, वो आधा आधा तब आया था जब वो शीट जो थी वो आइसोलेटेड थी, आसपास कोई नहीं था, तो कोई कारण नहीं था कि दोनों तरफ अलग अलग आए। लेकिन अब तो क्या है कि इधर की तरफ कोई है तो कोई कारण होगा जिस कारण से दोनों तरफ अलग अलग आ सकता है। तो वो हमें निकाल के देखना रहेगा कि कितना चार्ज किधर की तरफ आ रहा है। पहले फर्स्ट पार्ट देखते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड पता लगाना है। अच्छी बात यह इस सवाल में कि क्यू के टर्म्स में दिया हुआ है, तो क्यू के टर्म्स में जब इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना हो तो हमें इस बात की चिंता नहीं रहती कि वो शीट कंडक्टिंग है या नॉन कंडक्टिंग है। सिग्मा के टर्म में होता तो हमें ध्यान रखना पड़ता क्योंकि दोनों का फॉर्मूला अलग अलग है, लेकिन अगर ये क्यू के टर्म में है तो हम बड़ी आसानी से आंसर बता सकते हैं। तो बी पर इलेक्ट्रिक फील्ड देखें तो बी पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आएगा? आ, बी पर क्या करते हैं अपन, किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए मन में वहां पर एक कूलाम चार्ज सोच लेते हैं। तो माना यहाँ एक कूलाम चार्ज है, तो यहाँ टू क्यू कारण रिपल्शन और माइनस क्यू कारण अट्रैक्शन। माइनस क्यू नहीं लगा यहाँ पर क्योंकि क्यू जो है आ, उसका माइनस का अट्रैक्शन का एरो हमने इधर दिखा दिया है। तो नेट कितना बच गया, टू क्यू इधर क्यू इधर, तो नेट बच गया क्यू अपॉन में तो चल ही रहा है two epsilon zero upon two epsilon zero upon two epsilon zero, तो कितना बच गया बताओ, ये बच गया Q upon two A epsilon naught. और डायरेक्शन क्या बच गई इसकी, डायरेक्शन हो गई माइनस ऑफ आई कैप उधर की तरफ।
सी वाले पॉइंट पर देखें तो सी वाले पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है वो कितना? टू क्यू कारण इधर की तरफ़ और क्यू के कारण भी इधर की तरफ़। तो टू क्यू और क्यू दोनों ही कारणों से इधर की तरफ़ तो टोटल मिलाकर कितना हो गया? सी वाले पॉइंट पर ही हो गया। Three Q upon two A epsilon zero direction जो है वो क्या हो गई? आई कैप और डी वाले पॉइंट पर देखें टू क्यू कारण रिपल्शन और क्यू कारण अट्रैक्शन नेट कितना बचा? नेट बचा क्यू उधर की तरफ़। तो कितना हो गया? डी वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लिखना चाहें अगर अपन तो डी वाले पॉइंट पर ये कितना हो गया? ये हो गया थ्री क्यू अपॉन कितना? Q Q upon two A epsilon zero और डायरेक्शन जो है वो हो गई किसकी? आई कैप ये तो निकाल लिया अपन इलेक्ट्रिक फ़ील्ड क्योंकि टर्म्स में था ना तो कंडक्टिंग नॉन कंडक्टिंग का फ़र्क ही नहीं पड़ा हमको। अब हमें हर एक सरफेस पर चार्ज भी पता लगाना है कि इसके किस साइड पर कितना चार्ज रहा होगा। तो अब पता लगाते हैं सेकंड पार्ट में चार्ज। तो चार्ज पता लगाने के लिए आ, किस साइड पे कितना चार्ज आएगा सेकंड पार्ट में? आ, हमने मान लिया माना इधर की तरफ़ कुछ चार्ज आया एक्स तो टू क्यू में से इधर एक्स गया तो बताओ इधर कितना बच गया? टू क्यू माइनस एक्स और माइनस क्यू में से इधर की तरफ़ आ गया मान लो कुछ वाई तो इधर कितना बच गया? माइनस क्यू माइनस वाई दोनों का मिलाकर टोटल माइनस क्यू और दोनों का मिलाकर के टोटल टू क्यू अब हमें क्या करना है? आ, हमारे पास दो वेरिएबल है एक्स और वाई उसके लिए हमारे पास दो इक्वेशन की ज़रूरत है हमको। तो क्या कर सकते हैं अपन ये जो पॉइंट एक पॉइंट ले लिया मैंने वन एंड टू वन वाला पॉइंट और टू वाला पॉइंट कंडक्टर के अंदर है कंडक्टिंग शीट है। तो कंडक्टिंग शीट में क्या है? हर एक कंडक्टर के अंदर वाले पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होगा वो कितना होगा? ज़ीरो। तो वन वाले पॉइंट पर भी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ज़ीरो होगा और टू वाले पॉइंट पर भी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ज़ीरो होगा। तो इन दो वेरिएबल से दो इक्वेशन लिख करके हम दो वेरिएबल पता लगा सकते हैं। तो वन वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लिखें। अच्छा अपन जो फॉर्मूला यूज़ कर रहे हैं ना डेरिवेशन जो हमने किया, वो कैसे किया? एक कंडक्टिंग शीट को दो नॉन कंडक्टिंग शीट के बराबर माना। ऐसे ही यहाँ पर दो कंडक्टिंग शीट है, टू कंडक्टिंग शीट, एक ये और एक ये। तो इसे चार नॉन कंडक्टिंग शीट हम मान सकते हैं। चार नॉन कंडक्टिंग शीट यानी ये जो शीट है ये वाली, इसके बीच का मटेरियल मिटा दो। तो जैसे ये है ऐसे यहाँ पे, ये वाली शीट। अब इसका बीच वाला मटेरियल मिटा दें अगर अपने से, बीच वाला मटेरियल मिटा दें तो एक शीट ये वाली बची रह गई, ये वाली, और एक शीट ये वाली बची रह गई। और इसमें इसमें जो चार्ज आया है वो कितना? इस में टू क्यू में से इधर की तरफ़ एक्स और इधर की तरफ़ कितना? टू क्यू माइनस एक्स यानी एक कंडक्टिंग शीट दो नॉन कंडक्टिंग शीट के बराबर। ऐसी एक कंडक्टिंग शीट दो नॉन कंडक्टिंग शीट के बराबर, जिसमें इधर की तरफ़ चार्ज वाई और इधर माइनस क्यू माइनस वाई। तो आ, अब क्या है, जैसे वन वाले पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लिखना है तो इनफाइनाइट लॉन्ग शीट में डिस्टेंस का तो फ़र्क पड़ता नहीं है, तो जिस पॉइंट पर आंसर निकाल रहे हैं उसके एक तरफ़ की सारी शीट को एक साथ ले सकते हैं अपन। तो जैसे अपने को पॉइंट वन पे आंसर निकालना है जैसे, तो पॉइंट वन पे आंसर अगर हमें निकालना है तो क्या करें अपन, पॉइंट वन के एक तरफ़ की शीट को एक तरफ़ ले लें, जैसे टू क्यू माइनस एक्स, और इसकी तीनों शीट जो है ये वाली एक दो तीन, इन तीनों को एक साथ ले लें तो क्या बनेगा बताओ, टू क्यू माइनस एक्स के कारण वन पर इधर की तरफ़, और कितना बन जाएगा two Q minus X upon two A epsilon zero, और आ, इन तीनों कारण X plus Y plus minus Q minus Y, है ना? तो कितना हो गया? X plus Y plus minus Q minus Y upon two A epsilon zero. ये वाई और ये वाई कैंसिल हो गया तो कितना बच गया यहाँ से? एक्स माइनस क्यू और टू एप्सिलॉन ज़ीरो तो कैंसिल ही हो गया, और यहाँ से कितना आ गया? टू क्यू माइनस एक्स, तो कितना हो गया ये? इधर आ गया तो टू एक्स और इधर गया तो कितना हो गया? थ्री क्यू, तो two X equal to three Q, तो एक्स बराबर कितना हो गया? एक्स बराबर हो गया थ्री क्यू बाय टू। ये एक्स की वैल्यू आ गई। ऐसे ही वाई की वैल्यू निकाल लें, तो वाई की वैल्यू निकालने के लिए क्या करें? वाई की वैल्यू निकालने के लिए टू वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ज़ीरो कर दे, जैसे यहाँ वन पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ज़ीरो किया है, ऐसे ही टू वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ज़ीरो करें। तो ये वाला पॉइंट है टू वाला, तो टू के एक तरफ़ की सारी शीट एक साथ ले लें। अब देखो इन तीनों को साथ लेंगे जब अपन, तो एक्स तो कैंसिल हो जाएगा और टोटल मिलाकर कितना बच गया? ये बच गया two Q plus Y upon two epsilon zero. अब देखो टू एप्सिलॉन ज़ीरो दोनों तरफ़ आगे कटना है तो फिर उसे लिखने की क्या जरूरत है, वो कट ही रहा है तो। और ऐसे ही टू के इधर वाला चार्ज कितना बचा? ये बचा माइनस क्यू माइनस वाई। तो यहाँ से कितना आ गया ये वाला, ये वाई इधर की तरफ़ ही, ये वाई इधर ले आओ तो कितना हो गया टू वाई, और इधर कितना हो गया माइनस थ्री क्यू, तो वाई बराबर कितना आ गया minus three Q by two. अब देखो एक्स है थ्री क्यू बाई टू और वाई आया minus three Q by two, तो एक्स और वाई की वैल्यू यहाँ डाल देंगे, उससे अपने को हर एक सरफेस का चार्ज पता लग जाएगा। एक चीज पर आप ध्यान दे सकते हैं वो ये कि जो एक्स और वाई की वैल्यू आई है उनका मैग्नीट्यूड सेम आया है, three Q by two, three Q by two, और साइन अपोजिट आया है, ये प्लस और ये माइनस। तो क्या ये हमेशा ऐसे होगा? अगर होगा तो क्या हम इसका किस तरीके से फायदा उठा सकते हैं, ये देखते हैं अपन अब आगे। तो जैसा हम देख रहे थे कि आमने सामने वाली सरफेस पर जो चार्ज आया था इस पर और इस पर, वो इक्वल एंड अपोजिट आया था, तो क्या ये हमेशा सेम आएगा, ये हम देखना चाहते हैं। तो इसके लिए हमने ये दो इन्फानाइट लॉन्ग शीट ली है वाई जेड प्लेन में और ये वाई जेड प्लेन में, और इसका पूरा व्यू बनाया है ऐसे, ये वाला, तो ये व्यू बना है पूरा इसका ऐसे इस तरह से। और अब हम एक क्लोज हाइपोथेटिकल सरफेस लेना चाहते हैं, गाउजियन सरफेस, एक क्यूब या क्यूबॉइड हो गया ये गाउजियन सरफेस, ये ऐसे बनाया है क्यूबॉइड। ये वाला पार्ट जो है, ये वाली साइड इसकी, ये इस दीवार के अंदर है, है ना, इस वाली दीवार के अंदर ये वाला पार्ट ऐसे, और ये वाली साइड जो है इसकी ये भी दीवार के अंदर है ऐसे, ये वाली साइड, और चार पार्ट ऐसे, एक ये वाला पार्ट, ये वाला इधर वाला पार्ट, दो इधर और दो ऊपर नीचे वाले, तो इसे पूरा क्यूब या बोलना चाहो तो क्यूबॉइड बन गया। तो छह सरफेस बना दी अपन ने, क्लोज सरफेस हो गई कुल मिलाकर के ये। तो ये इनफाइनाइट लॉन्ग शीट है वाई जेड प्लेन में रखी हुई, two Q charge minus Q charge. सामने से देखने पर तो आपको सिर्फ ये लाइन नजर आएगी ऐसे, इस तरह से, इस तरह से, पर है ये इनफाइनाइट लॉन्ग शीट। और इसका ये वाले की जगह ये वाला व्यू पूरा ऐसे दिखाएं, ऐसे थोड़ा टेढ़ा करके, तो ये इस तरह से बना दिया।
गाउजियन सरफेस बना रहे हैं अपन, close hypothetical surface, Gaussian surface. और किस तरह से बना रहे हैं, जैसे कमरा है वैसे ही कमरा बना दिया एक अपन ने यहाँ पे। और ये जो साइड है ना इसकी, ये ये कहां पर है, दीवार के अंदर, और ये वाली साइड कहां पर है, दीवार के अंदर। और बाकी बची चार, ये दो और दो ये, ये दिख रही है आपको, दो ये, दो ये, और ये जो दो हैं ये वाली, ये वाली दो, ये इसके अंदर है। हो गया क्लोज गाउजियन सरफेस। अब ई डॉट डी एस बराबर summation Q in epsilon zero की बात करें तो देखो सबसे पहले इसके बीच में यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड किधर की तरफ होगा, ये टू क्यू है, ये माइनस क्यू है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन होगी यहाँ पर टू क्यू कारण इधर की तरफ और माइनस क्यू कारण भी इधर की तरफ है ना, तो इलेक्ट्रिक फील्ड नेट इधर की तरफ होगा ई, तो ई इधर की तरफ होगा तो ई डॉट डी एस बराबर summation Q in upon epsilon zero में जो चार सरफेसेज हैं इसकी, उन चार सरफेस के लिए ई और डी एस के बीच का एंगल कितना है। ये छत वाला पोर्शन देखो, इसका एरिया ए ऊपर की तरफ और इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे, तो ई और ए के बीच का एंगल कितना, 90 डिग्री। ई दो शीट ऐसे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे हैं, इसका एरिया छत वाले पार्ट का इस गाउजियन सरफेस में ऊपर की तरफ है, तो ई ऐसे एरिया ऐसे, तो बताओ एंगल कितना, 90 डिग्री नीचे वाले पार्ट के लिए एंगल 90 डिग्री, इधर वाली दीवार के लिए 90 डिग्री, इधर वाली दीवार के लिए 90 डिग्री। तो चार दीवार के लिए, चार सरफेसेस के लिए ई डी एस कोस 90 से ये टर्म जो है वो जीरो हो गई। बची दो सरफेस, ये वाली, ये जो सरफेस है दोनों ही दीवार के अंदर वाली। अब कंडक्टर के अंदर resultant electric field inside the conductor बताओ कितना होता है, वो होता है जीरो। तो resultant electric field inside the conductor is zero, तो ये टर्म जीरो, इसलिए ये पूरी term zero, E D S cos theta zero. तो इधर क्या बचा, summation Q in upon epsilon zero. तो इसका मतलब समेशन क्यू इन की वैल्यू जो है वो जीरो आ गई। इसका मतलब अब इसके अंदर कौन सी सरफेस आई, गाउजियन सरफेस में से इस दीवार की केवल ये वाली साइड आई है, वो साइड नहीं आई है अंदर। कौन सी साइड आई है, सिर्फ ये वाली साइड, ये नहीं आई है, ये तो उधर बाहर की तरफ रह गई, ये वाली साइड बाहर। ऐसे ही इसकी ये वाली साइड आई है, ये तो बाहर की तरफ रह गई, यानी इसकी ये वाली साइड और ये वाली साइड आई है। इन दोनों का मिलाकर के हमने क्या प्रूव किया, समेशन क्यू इन की जो वैल्यू है वो कितनी आएगी, जीरो। अब समेशन क्यू इन जीरो आएगा, इसका मतलब ये हुआ कि अगर यहां चार्ज एक्स है तो डेफिनेटली यहां सामने चार्ज क्या आने वाला है, माइनस एक्स। अब ये माइनस एक्स आने वाला है तो इसका मतलब ये हुआ कि अब तो हमें एक ही वेरिएबल की कैलकुलेशन करनी रह गई एक्स की, वाई की अलग से कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, क्योंकि हमने बता दिया कि आमने सामने जो चार्ज है जैसे ये एक्स और ये वाई, तो वाई प्लस एक्स बराबर जीरो, तो वाई बराबर माइनस एक्स, तो वाई की जगह हम क्या मान सकते हैं, माइनस एक्स, तभी तो समेशन क्यू इन जो है वो जीरो बनेगा। अब देखो टू क्यू में से इधर गया एक्स, तो इधर कितना बचा, टू क्यू माइनस एक्स, और माइनस क्यू में से इधर एक्स गया तो इधर कितना बचा, माइनस क्यू प्लस एक्स। अब यहां एक पॉइंट ले लिया अपन ने, इस पॉइंट पे कंडक्टर के अंदर रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी, जीरो। अब इस पॉइंट वन पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो लेना है अपने को, कंडक्टर के अंदर है ये वाला पार्ट है ना, ये शीट है ऐसे इस तरह से, ये शीट है ऐसे इस तरह से। तो ये जो पॉइंट हमने अंदर की तरफ लिया है इसमें, ये वन वाला जो पॉइंट लिया है यहाँ पर, ये वन वाला पॉइंट, इस वन पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, तो इन तीनों के कारण पॉइंट वन के तीनों एक तरफ, तीनों को एक साथ जोड़ दें, और ये पॉइंट वन के एक तरफ, तो two Q minus X upon two epsilon zero is equal to, ये एक्स और माइनस एक्स कैंसिल हो गया, तो minus Q plus X upon two epsilon zero, और यहां से कितना आ गया, इधर चला गया, तो टू एक्स बराबर थ्री क्यू, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया अपने पास, X equal to three Q by two. तो एक्स की जगह यहाँ थ्री क्यू बाई टू डाल दिया, यहाँ थ्री क्यू बाई टू और यहाँ कितना minus three Q by two, तो ये वाला चार्ज हो गया थ्री क्यू बाई टू, ये वाला हो गया minus three Q by two, और यहाँ डालो थ्री क्यू बाई टू, कितना बचा यहाँ पर क्यू बाई टू, और यहाँ डालो थ्री क्यू बाई टू, तो यहाँ कितना बचा क्यू बाई टू। तो इसके इधर और इधर तो बराबर चार्ज आया, लेकिन आमने सामने जो आया है, आमने सामने वो इक्वल एंड अपोजिट आया है। क्या हमेशा आएगा? हाँ आएगा, क्योंकि जब हमने गाउजियन सरफेस बनाई तो चार सरफेस के लिए डी एस कोस 90 से जीरो हो गया, दो के लिए ई, इन पॉइंट पर ई ही जीरो है, दीवार के अंदर है ना ये दो, तो दो इन पर तो ई ही जीरो है, और जो चार हैं, दो ये और दो ये, इनके लिए डी एस कोस 90 से ये वाली टर्म जीरो हो गई, तो समेशन क्यू इन जीरो आना तय है। इसलिए आमने सामने आप चार्ज हमेशा इक्वल एंड अपोजिट ले सकते हो इस तरह के सवाल में, जब हमें चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन निकालना हो तब इस सवाल में। आ, अब मान लो तीन इनफाइनाइट लॉन्ग शीट दे रखी हैं और चार्ज है Q, two Q, five Q, area A है इनका, और कंडक्टिंग शीट है, इनफाइनाइट लॉन्ग वाई प्लेन में है, और आ, चार्ज पता लगाना है अपने को हर एक सरफेस पर, आ, हर एक सरफेस पे चार्ज कितना होगा। तो अगर ये अकेली शीट होती तो आधा आधा बढ़ जाता, लेकिन अकेली शीट तो है नहीं, पास में पड़ोसी भी हैं, पड़ोसी जो हैं वो इसको अफेक्ट करेंगे। तो क्यू में से मान लिया अपन ने, माना इधर की तरफ चार्ज जो आया वो एक्स आया, तो इधर एक्स आया तो टोटल मिलाकर क्यू है, तो बताओ इधर कितना बनेगा, क्यू माइनस एक्स, और यहाँ एक्स है तो सामने क्या माइनस एक्स आएगा, इक्वल एंड अपोजिट, अभी हमने प्रूव किया आमने सामने इक्वल एंड अपोजिट रहेगा, इसलिए यहाँ माइनस एक्स हो गया। यहाँ माइनस एक्स है और ऊपर टू क्यू है, तो बताओ इस वाली साइड पर कितना जाएगा, इस वाली साइड पर जाएगा टू क्यू प्लस एक्स, ताकि दोनों का मिलाकर के टोटल किसके बराबर हो गया, टू क्यू के बराबर। तो ये हो गया टू क्यू प्लस एक्स, और यहाँ कितना आएगा सामने इक्वल एंड अपोजिट, तो ये कितना हो गया minus two Q minus X, और टोटल कितना है फाइव क्यू, तो यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा सेवन क्यू प्लस एक्स। अब क्या है कि हर एक का चार्ज इस तरह से कितनी भी शीटें हों आमने सामने इक्वल एंड अपोजिट करते हुए अपन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन करते जाएंगे। अब देखो आ, कोई भी एक पॉइंट ले लिया, जैसे यहाँ एक पॉइंट ले लिया अंदर कंडक्टर के अंदर, और इस कंडक्टर के अंदर रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना बनेगा, जीरो। तो वन पे अगर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो अगर जीरो होना है तो इसके लिए क्या होना चाहिए? Q minus x upon two epsilon zero की जो वैल्यू है Q minus x upon two epsilon zero equal to इन सबका मिला करके। अब देखो इक्वल एंड अपोजिट होने का क्या फ़ायदा हुआ? ये दोनों मिलकर के कैंसिल हो जाएँगे, ये दोनों मिलकर के कैंसिल हो जाएँगे और ये वाली शीट बचेगी। कितनी भी शीटें होती, लेकिन आमने सामने वाले कैंसिल होते जाते और क्या बच जाता फाइनली? पहली शीट के उधर ही उधर वाला चार्ज बराबर आखिरी शीट के इधर इधर वाला चार्ज। पर इधर इधर वाला चार्ज ये नहीं है, हमें आमने सामने वाले से पता लगाना पड़ेगा ये। तो कितना बना ये? ये बना seven Q plus x upon two A epsilon zero. Upon two epsilon zero तो कैंसिल हो गया दोनों तरफ़ से, और कितना बच गया यहाँ पे? ये उधर भेज दो तो ये हो गया टू एक्स और ये कितना हो गया? क्यू माइनस सेवन क्यू, यानी कितना? माइनस सिक्स क्यू। तो एक्स बराबर कितना आ गया? माइनस थ्री क्यू। और हमको एक्स मिल गया तो अब हर जगह एक्स की वैल्यू डाल देंगे तो हर एक सरफेस का चार्ज पता लग जाएगा। इसी में अगर हमें इलेक्ट्रिक फ़ील्ड भी पता लगाना है ना, जैसे यहाँ इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पता लगाना है तो इन सारी शीटों को एक साथ ले लो। तो पाँच, दो, सात और एक आठ, eight Q upon two A epsilon zero. इस पॉइंट का नाम जैसे आ, कुछ दे दो फोर, तो E eight four equal to eight Q upon two A epsilon zero, और डायरेक्शन क्या हो गई? आई केप। यहाँ वाले पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पता लगाना है, मान लो इसको थ्री नाम दे दिया अपन ने, तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड एट थ्री कितना हो जाएगा? इस पॉइंट के उधर की दोनों शीट एक साथ और इधर की शीट एक साथ, तो दोनों मिलाकर कितना? थ्री क्यू। तो थ्री क्यू इधर की तरफ़ और फाइव क्यू उधर की तरफ़, तो देखो थ्री क्यू इधर फाइव क्यू इधर, तो नेट कितना बच गया? टू क्यू। तो उधर की तरफ़ कितना बच गया? Two Q upon two epsilon zero, direction क्या हो गई? माइनस आई के। तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इस तरह से हम निकाल सकते हैं। मेन बात हमने क्या जानी, शीटें कितनी भी हो इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट के दौरान हमें आमने सामने इक्वल एंड अपोजिट चार्ज करते जाएँगे और टोटल टोटल मिलाकर के इन दोनों का टोटल टू क्यू, इन दोनों का मिलाकर फाइव क्यू, इन दोनों का मिलाकर क्यू क्यू क्यू, इस बात का ध्यान रखते हुए जब चार्ज लिखेंगे तो आमने सामने वाले हमेशा कैंसिल हो जाएँगे और सिर्फ हमेशा एक ही इक्वेशन से काम चल जाएगी। और वो जो इक्वेशन बनेगी उसमें भी क्या आएगा, पहली शीट के उधर ही उधर वाला चार्ज बराबर आखिरी शीट के इधर इधर वाला चार्ज। इससे हम ये एक्स की वैल्यू पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल में एक इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट है और चार्ज क्यू है, आइसोलेटेड नहीं है, आ, कोई सोर्स है जिसके कारण यहाँ पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कुछ ना कुछ ई है। तो हमें पता लगाना है कि हर एक सरफेस पर चार्ज कितना होगा, find charge on each surface. Isolated होती तो भी Q by two Q by two बोल देते, लेकिन कोई सोर्स रखा होगा इधर की तरफ। जैसे भी जो दो शीटें थी इसमें यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड आ रहा है इसके कारण वो जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है वो इसी तरह का तो है एक तरह से, ये यूनिफॉर्म है तो ये भी यूनिफॉर्म, बस वो ये है कि यहाँ पर Q by two epsilon zero के टर्म में था और यहाँ उसी की वैल्यू जो है हमें ई के टर्म्स में दे रखी है। तो अब हम क्या करना चाहते हैं कि हर एक सरफेस पर कितना चार्ज आया ये पता लगाना चाहते हैं। तो उसके लिए मान लिया अपन ने इस क्यू में से इधर की तरफ चार्ज आया एक्स, तो इधर कितना आ गया क्यू माइनस एक्स। अब यहाँ एक पॉइंट ले लिया अपन ने वन, अब देखो इस वन वाले पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कितना होगा जीरो, तो वन वाले पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड जीरो होगा तो जीरो कर दो यहाँ पे वन वाले पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड।
तो Q minus x के कारण इधर की तरफ कितना आएगा? Q minus x upon two A epsilon zero, और x के कारण इधर की तरफ तो कितना आएगा? X upon two A epsilon zero. एक वन पे ही E इधर की तरफ जो एक्सटर्नल लगा हुआ था, यूनिफॉर्म एक्सटर्नल फील्ड, ये जो एक्सटर्नल फील्ड लगा हुआ था वो भी है। तो वन वाले पॉइंट पर दो तो इधर की तरफ है, ये वाला और ये वाला, और एक उधर की तरफ है। नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होना है तो इसको नेट को जीरो करें अगर अपन, तो इधर वाला क्या क्या हो गया? Q minus x upon two A epsilon zero plus E equal to x upon two A epsilon zero. तो यहां से टू एप्सिलॉन जीरो कॉमन आ गया, तो Q minus x plus two A epsilon naught E equal to x. तो कितना हो गया यहां से, ये इधर हो गया टू एक्स और ये Q plus two A epsilon naught into E. तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई यहां से, एक्स बराबर हो गया Q by two plus epsilon naught A into x मिल गया तो एक्स यहां डाल देंगे तो इससे अपने को दोनों साइड का चार्ज मिल जाएगा। नेक्स्ट में इनफाइनाइट लॉन्ग शीट है दो, और टू क्यू माइनस क्यू इस पर चार्ज है, और एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड भी है, ई एक्सटर्नल यूनिफॉर्म। सोर्स क्या है उसका वो नहीं दिखा रखा है, वैल्यू बता रखी है, लेकिन अमाउंट यानी वैल्यू है ई और यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है। और हमें हर सरफेस पे चार्ज बताना है, तो जैसे यहां हमने एक्स मान लिया, तो यहाँ एक्स मान लिया, तो अगर अपन वैसे गॉसियन सरफेस बना करके बताएं तो यहाँ पर माइनस एक्स चार्ज आना ही है। अब ये टू क्यू है, ये एक्स इधर कितना आ जाएगा, टू क्यू माइनस एक्स, और ये माइनस एक्स है माइनस क्यू, तो यहाँ कितना जाएगा, माइनस क्यू प्लस एक्स। अब यहाँ एक पॉइंट ले लें वन, तो वन वाले पॉइंट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कितना होना है, जीरो। तो पॉइंट वन पर इलेक्ट्रिक फील्ड लिखें, टू क्यू माइनस एक्स के कारण कितना बनेगा, two Q minus x upon two A epsilon zero. ये दोनों कारण कैंसिल हो जाएगा, और ये जो ई है वो इधर की तरफ ही, तो प्लस ई ये भी इधर की तरफ ही, और इस वाले कारण किधर की तरफ आएगा। अच्छा देखो, किसी प्लेट पर अगर हमें चार्ज का साइन नहीं पता है, जैसे ये एक्स है और हमें इसका साइन नहीं पता है, तो बाय डिफॉल्ट हम उसको पॉजिटिव मान करके चलेंगे। तो यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आया, x upon two epsilon zero, Q का वैल्यू एक्स, तो x upon two epsilon zero. और मान लो ये वाई जेड प्लेन में है, वाई जेड प्लेन में, तो वाई जेड प्लेन में है तो बताओ इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये वाली कौन सी आ गई, ये वाली आ गई आई केप वाली डायरेक्शन में। अब मान लो कि ये एक्स की जो वैल्यू है वो है क्यू, तो यहाँ Q upon two epsilon zero I cap plus था तो इधर आना ही था। और मान लो एक्स की वैल्यू जो है वो है माइनस क्यू, तो अगर एक्स की वैल्यू माइनस क्यू है तो माइनस क्यू है तो ये इनफाइनाइट लॉन्ग शीट है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ आना है, यानी इधर की तरफ, तो यहाँ डालो आप एक्स की जगह माइनस क्यू, तो माइनस को फिर इधर भेज दो, तो Q upon two epsilon zero direction minus I cap, यानी अपने आप साइन एडजस्ट हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमें किसी का साइन नहीं पता है तो बाय डिफॉल्ट हम उसे कैसा ले लेंगे, पॉजिटिव। अगर नेगेटिव हुआ तो ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा। तो जैसे ये है माइनस क्यू प्लस एक्स, अब इसका साइन नहीं पता है अपने को, ये नहीं कि भाई ये नेगेटिव ही आने वाला है या पॉजिटिव आने वाला है, बगैर एक्स जाने हम कैसे बताएंगे कि कैसा आने वाला है। तो हमने इसको बाय डिफॉल्ट कैसा मान लिया, पॉजिटिव। तो माइनस क्यू प्लस एक्स के कारण यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड किधर आएगा, उस तरफ, उस तरफ आएगा। तो इसका मतलब Minus Q plus X upon two A epsilon zero उधर की तरफ। अब नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो ना है तो ये बराबर कर दिया अपन ने, तो टू एप्सिलॉन जीरो कैंसिल हो गया और कितना हो गया यहाँ से टू क्यू माइनस एक्स और plus two A epsilon naught E equal to minus Q plus X. इस पूरी लाइन में क्या अननोन है अपने को, एक्स, तो इससे एक्स की वैल्यू पता लग जाएगी। इस तरह से हमने हर एक सरफेस का चार्ज पता लगा। इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टिंग शीट है दोनों, और इस पर चार्ज क्यू है, इस पर जीरो चार्ज है। और अब हमें चार्ज पता लगाना है कि चार्ज किस पर, कौन सी सरफेस पर कितना होगा। तो, आ, मान लिया हमने यहाँ पर चार्ज एक्स आया, तो यहाँ सामने इंडक्शन से माइनस एक्स आना ही है, समेशन क्यू इन जीरो होना है तो यहाँ माइनस एक्स आना ही है। अब टोटल जीरो है तो इधर की तरफ एक्स आ जाएगा और यहाँ पर क्यू माइनस एक्स आ जाएगा। अब इस वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होना है अगर, तो क्या होगा, यहाँ वाले पॉइंट पर पॉइंट वन पर अगर अपन इलेक्ट्रिक फील्ड को जीरो करें तो ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे, तो Q minus x का इफेक्ट इधर की तरफ और x का इफेक्ट इधर की तरफ, तो Q minus x upon two epsilon zero is equal to x upon two A epsilon zero. Two epsilon zero cancel हो गया तो Q बराबर कितना आ गया, टू एक्स, तो x बराबर कितना हो गया, Q by two. तो x बराबर Q by two हो गया, तो यहाँ Q by two charge यहाँ पर आ गया, Q by two charge यहाँ आ गया, यहाँ Q by two और यहाँ पे माइनस क्यू बाई टू। इस तरह से चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल में ये कंडक्टिंग स्फीयर है और यहाँ एक गाउजियन सरफेस बना रखी है। गाउजियन सरफेस यानी क्लोज हाइपोथेटिकल सरफेस, हाइपोथेटिकल माना मन में है। और आ, अब हम यहाँ एक कुछ चार्ज क्यू लेकर के आए, तो हमें ये बताना है कि अगर यहाँ कोई चार्ज क्यू रखा तो फ्लक्स का साइन चिन्ह जो है वो क्या होगा, पॉजिटिव और नेगेटिव कैसा होगा। तो ये क्यू है तो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे होगा, तो इंडक्शन कारण यहाँ पर चार्ज कैसा आएगा, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड है ऐसे इस तरह से, तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण क्या होगा, इस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इधर की तरफ माइनस माइनस और इधर की तरफ प्लस प्लस चार्ज आएगा। तो देखो आ, इस गाउजियन सरफेस में जो चार्ज आया वो कैसा आया, प्लस प्लस और प्लस प्लस आया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसके अंदर जो चार्ज बना है इस गाउजियन सरफेस के अंदर वो पॉजिटिव चार्ज आया है। तो समेशन क्यू इन जो है वो कैसा आ गया, पॉजिटिव, तो फ्लक्स कैसा आ गया, पॉजिटिव, पॉजिटिव फ्लक्स आ गया इसमें। और अगला वाला क्वेश्चन देखें आप कि एक कंडक्टिंग स्फीयर है और इस कंडक्टिंग स्फीयर में हमने यहाँ पे चार्ज क्यू ले आए। अब चार्ज क्यू ले आए तो बताओ, और सेंटर से यहाँ पे डिस्टेंस मान लो इसकी आर है, तो अपन इसका ऑलरेडी पोटेंशियल निकाला था कि जैसे पॉइंट वन है और ये सी है, तो ए का पोटेंशियल बताओ, तो हमने कहा था कि ए पर तो इंड्यूस चार्ज के कारण भी इफेक्ट आएगा, जैसे यहाँ माइनस माइनस प्लस प्लस आएगा और यहाँ माइनस इधर प्लस इधर, तो ए का पोटेंशियल बताना तो हमारे लिए मुश्किल होगा। तो हमने क्या कहा था कि कौन से पॉइंट का पोटेंशियल बताएंगे अपन, सी वाले पॉइंट का, क्योंकि सी पर इंड्यूस चार्ज का इफेक्ट जीरो होगा, तो जो क्यू का पोटेंशियल आएगा यहाँ पर सी पर वही नेट पोटेंशियल हो जाएगा और जो सी का है वही ए का होगा। अब नया सवाल क्या है कि हमने इसको ग्राउंड कर दिया, अर्थ से जोड़ दिया, तो ग्राउंड करने का मतलब क्या हुआ बताओ, इस कंडक्टिंग स्फीयर का जो पोटेंशियल है वो कितना हो जाएगा अब जीरो।
अब इसका पोटेंशियल ज़ीरो हो जाएगा तो इस पे चार्ज कितना आएगा, ये पता लगाना है अगर अपने को किस कंडक्टिंग स्फीयर पर चार्ज कितना होगा। तो मान लिया अपन ने कि इस पर कुछ चार्ज Q1 है, कहाँ से आया होगा वो? अर्थ से आया होगा। उसका साइन क्या है? सोल्व करे बगैर हम बता सकते हैं कि टोटल पोटेंशियल अगर ज़ीरो होना है तो Q के कारण यहाँ पॉजिटिव पोटेंशियल है तो Q1 के कारण यहाँ नेगेटिव पोटेंशियल होना चाहिए, यानी Q1 का जो साइन है वो कैसा आना चाहिए? नेगेटिव। और कंडक्टिंग स्फीयर जो है इस पे न्यूट्रल था ये, इनिशियली न्यूट्रल, और इसका जो रेडियस है, रेडियस वो मान लो कुछ स्मॉल are है, इसकी रेडियस जो है ये वाली, ये स्मॉल are है। तो अब सवाल यह है कि एक कंडक्टिंग स्फीयर जो ग्राउंडेड है सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस पर क्यू चार्ज जैसे ही हमने रखा तो इस स्फीयर पर Q1 जो चार्ज आएगा उस Q1 की वैल्यू क्या होगी, यह हमें क्वेश्चन में पता लगाना है कि Q1 की वैल्यू क्या होगी। तो कैसे निकाले Q1 की वैल्यू? इसके लिए हमें ये इंफॉर्मेशन है कि इस कंडक्टिंग स्फीयर का जो पोटेंशियल है वो ज़ीरो है। अब स्फीयर का पोटेंशियल ज़ीरो है तो स्फीयर का पोटेंशियल जो है वो किसी कारण लिखे, एक तो इस Q के कारण और एक इस Q1 के कारण। अच्छा, कौन से पॉइंट का लिखोगे? C का, क्योंकि C पर जो पोटेंशियल बनेगा, C का जो पोटेंशियल बनेगा वो किस किसी कारण बनेगा? वो बनेगा due to Q, due to Q1 and due to induce charge. लेकिन इंड्यूस चार्ज का C पर जो पोटेंशियल आएगा वो कितना आ जाएगा? ज़ीरो। तो इसलिए ये टर्म ज़ीरो हो गई। और टोटल पोटेंशियल क्यों ज़ीरो है? टोटल पोटेंशियल इसलिए ज़ीरो क्योंकि अर्थ का रखा है। और सी पर इंड्यूस चार्ज का क्यों ज़ीरो आया? क्योंकि जितना भी चार्ज यहाँ माइनस माइनस आएगा और जो यहाँ प्लस प्लस आएगा उसकी सेंटर से डिस्टेंस सेम है, तो इंड्यूस चार्ज का सेंटर के लिए पोटेंशियल जो है वो ज़ीरो हो जाएगा। तो ये ज़ीरो बराबर, और यहाँ से इस क्यू के कारण सी का पोटेंशियल कितना बना? के क्यू बाई are. और ये आर है तो इसको कुछ और ले लेते हैं, ये मान लो स्मॉल ए है, इसकी रेडियस है ना, रेडियस को चेंज करके ए कर देते हैं। तो Q1 के कारण पोटेंशियल कितना बना? के क्यू वन अपॉन ए बराबर ज़ीरो। तो इससे अपने को किसकी वैल्यू पता लग जाएगी? Q1 की। यहाँ से इस वाली लाइन से Q1 की वैल्यू पता लग गई हमको। अब मान लो एक टेढ़े मेढ़े शेप का कंडक्टर है और उसके बिल्कुल पास वाले पॉइंट के लिए हम इलेक्ट्रिक फील्ड की कैलकुलेशन करना चाहते हैं, यानी पॉइंट वन पर इलेक्ट्रिक फील्ड की कैलकुलेशन करना चाहते हैं। तो एक टेढ़े मेढ़े शेप के कंडक्टर के लिए, यानी नॉन यूनिफॉर्म शेप का कंडक्टर है अगर, तो उसके लिए उसके एकदम पास वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी, बिल्कुल पास वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, ये हम पता लगाना चाहते हैं। और इसको हमने जो चार्ज दिया है उसका नाम है सिग्मा। तो सिग्मा को इस केस में लोकल चार्ज डेंसिटी बोलते हैं। लोकल चार्ज डेंसिटी इसलिए क्योंकि जो किसी कंडक्टर को चार्ज देते हैं ना अपन, तो वो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर के प्रोपोर्शनल में डिस्ट्रीब्यूट होता है। अब रेडियस ऑफ कर्वेचर के प्रोपोर्शनल में डिस्ट्रीब्यूट होता है तो यूनिफॉर्म शेप का होता है ना, तो चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, पर नॉन यूनिफॉर्म शेप का है तो रेडियस ऑफ कर्वेचर अलग अलग जगह अलग अलग होगी, तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो अलग अलग जगह अलग अलग रहेगा। जैसे अगर कोई कंडक्टर है टेढ़े मेढ़े शेप का और उसमें कहीं पीक है, किसी जगह पर पीक है, शार्प पीक, किसी पोजीशन पर शार्प पीक है, जैसे यहाँ पर ऐसे शार्प पीक है, तो फिर क्या होगा कि यहाँ इन सब जगह में सबसे ज़्यादा चार्ज डेंसिटी यहीं पर होगी। सिग्मा सबसे ज़्यादा यहीं पर होगा क्योंकि यहाँ पर आर जो है वो सबसे कम है, रेडियस ऑफ़ कर्वेचर सबसे कम है यहाँ वाली पोजीशन पर, इसलिए यहाँ का चार्ज का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, चार्ज डेंसिटी जो है यहाँ पर वो सबसे ज़्यादा होगी। तो अलग अलग जगह यहाँ चार्ज डेंसिटी, यहाँ चार्ज डेंसिटी अलग अलग, क्योंकि रेडियस ऑफ़ कर्वेचर अलग अलग, इसलिए हमने यहाँ सिग्मा को लोकल चार्ज डेंसिटी बोला है, लोकल चार्ज डेंसिटी। तो अब हमें यह पता लगाना है कि इसके एकदम पास वाले पॉइंट पर वन पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की वैल्यू क्या होगी, ई एट वन पता लगाना आते हैं। तो उसके लिए अपन ने क्या किया कि आ, वन को शामिल करते हुए, ये जो पॉइंट वन था इसको शामिल करते हुए एक छोटी सी गाउजियन सरफेस बनाई, सिलेंड्रिकल गाउजियन सरफेस, इसे इस तरह से। ये पॉइंट वन था यहाँ पर, इसको शामिल करते हुए हमने एक गाउजियन सरफेस बनाई। अभी जो हमने गाउजियन सरफेस बनाई है एक सिलेंड्रिकल सरफेस है और उसका इतना पोर्शन, ये हमने जो गाउजियन सरफेस सिलेंडर बनाया ना, वो आप यूँ सोच सकते हो इतना सा बनाया बस, ये वाला, और ये वाला पॉइंट वन है। तो दिखाने के लिए थोड़ा बड़ा शेप बना के दिखा दें उसका, इसलिए इस तरह से बना करके दिखाया अपन ने। तो यहाँ इस पर जो चार्ज है इस वाली सरफेस पर, ये वाला चार्ज, इसको अगर मैं डी क्यू कहूँ तो ये जो डी क्यू है उसकी वैल्यू बनेगी sigma into D S, sigma charge density D S, इसका एरिया। अच्छा ये एरिया और ये एरिया सेम, क्योंकि देखो एक टेढ़े मेढ़े शेप का कंडक्टर जैसे ही है, तो ये वाला कंडक्टर है, तो यहाँ अगर अपन ऐसे गाउजियन सरफेस बनाई ऐसे इस तरह से सिलेंड्रिकल, तो इसका यहाँ जो एरिया बनेगा ये छोटा सा पोर्शन का एरिया ये वाला, और ये वाला जो एरिया बनेगा ये वाला और ये वाला, वो एक जैसा ले सकते हैं। तो ऐसे ही ये वाला एरिया और ये वाला एरिया एक जैसा, तो ये एरिया अगर डीएस है तो यहाँ सिग्मा इंटू डीएस, ये भी डीएस, ये वाला एरिया और ये भी डीएस, तो यहाँ डीक्यू कितना बना, डीक्यू बराबर बना सिग्मा इंटू डीएस। अब देखो ये डीक्यू बन गया ये वाला। अब यहाँ जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होगा, बताओ कंडक्टर की प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी कि कंडक्टर की सरफेस पर जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड होता है वो कैसे होता है, सरफेस के परपेंडिकुलर। तो यहाँ इलेक्ट्रिक फ़ील्ड सरफेस के परपेंडिकुलर होगा, तो यहाँ जो ई बनेगा वो ऐसे बनेगा, ई की जो डायरेक्शन होगी वो इस तरह से बनेगी, और यहाँ जो डीएस की डायरेक्शन है वो ऐसे बनी, और यहाँ भी ई इधर की तरफ ऐसे ही, और डीएस जो है वो इधर की तरफ। तो देखो इस जगह पर ई और डीएस के बीच का जो एंगल बना है इस गाउजियन सरफेस के यहाँ पे वो कितना 90 डिग्री, और यहाँ वाली पोजीशन पर जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है वो कितना है जीरो कंडक्टर के अंदर। तो ये जो गाउजन गाउस का जो नियम होता है ई डॉट डी एस बराबर summation Q in upon epsilon zero, ये अगर अपन इस पोर्शन के लिए लगाना आते हैं तो इसमें से तीन सर्फ, इसके लिए तो ई डी एस कोस 90 हो गया तो जीरो हो गया, यहाँ के लिए ई ही जीरो है, तो सिर्फ क्या बचा, ये वाला पार्ट बचा ऊपर वाला, तो ऊपर वाला पार्ट बचा तो कितना बच गया ई डी एस और कोस जीरो, ये वाली वैल्यू बच गई यहाँ पर, बराबर summation Q in upon epsilon zero, summation Q in कितना हो गया sigma into D S upon epsilon zero, तो डी एस डी एस कैंसिल हो गया। अब डी एस और डी एस कैंसिल हो गया तो जो ई की वैल्यू आई है अपने पास वो कितनी आ गई, ई बराबर डी एस डी एस कैंसिल होने के बाद सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो।
ये हमने क्या निकाला है? ये हमने निकाला है किसी भी शेप के कंडक्टर के बिल्कुल पास वाले पॉइंट पर, दूर वाला पॉइंट होगा तो यहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड अब सीधा परपेंडिकुलर यूं नहीं रह पाएगा, अब तो वो कर्व शेप में बन जाएगी लाइन ऑफ फोर्स। ये जो लाइन ऑफ फोर्स है वो सिर्फ सरफेस पर ही परपेंडिकुलर है, आगे जाकर के तो परपेंडिकुलर नहीं है। तो हमने इस बात का यूज किया है कि भाई सरफेस पर इलेक्ट्रिक फील्ड परपेंडिकुलर है, तो ई डी एस को जीरो शब्द का यूज किया है। तो सरफेस के एकदम नजदीक वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो आया है वो सिग्मा बाई एप्सिलॉन जीरो, जहां सिग्मा का मतलब क्या है? सिग्मा का मतलब है लोकल चार्ज डेंसिटी। तो किसी भी टेढ़े मेढ़े शेप के कंडक्टर के सरफेस के बिल्कुल बाहर, सरफेस के बिल्कुल पास वाले पॉइंट पर, बाहर और बिल्कुल पास वाले पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की जो वैल्यू बनी है वो बनी है सिग्मा बाई एप्सिलॉन जीरो। ध्यान दें बिल्कुल पास वाले पॉइंट पर, जहां सिग्मा क्या है? Local charge density. Next term है इसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर अपने कोर्स में वैसे डिफाइंड नहीं है, लेकिन एक बार चूंकि इसका क्वेश्चन आया हुआ है और आगे कभी आ जाए तो हम तैयारी करके रखें, इसलिए हम इसको पढ़ रहे हैं। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, P electrostatic pressure बराबर फोर्स अपॉन एरिया। तो पी इलेक्ट्रोस्टैटिक अगर अपन लिखना चाहें तो बन जाएगा डीएफ अपॉन डीएस, जहां डीएस छोटे से पोर्शन का एरिया है। तो डीएफ अपॉन डीएस हम निकालना चाहते हैं। तो जैसे अपन ने छोटा सा एलिमेंट लिया, ये इतना सा एलिमेंट, ये वाला, और ये जो छोटा सा एलिमेंट लिया है इस पर चार्ज अगर डीक्यू है तो इस छोटे से पोर्शन डीक्यू पर फोर्स कितना लग रहा है ये हम जानना चाहते हैं। तो इस छोटे से पोर्शन डीक्यू पर अगर हमें फोर्स निकालना है तो डीएफ बराबर डीक्यू इंटू, अब क्या है कि देखो डीक्यू डीक्यू सब जगह पर है, यहां पर, यहां पर, यहां पर, सब जगह डीक्यू है, लेकिन खुद के कारण तो खुद को फोर्स लगेगा नहीं, बाकी जितने डीक्यू बचे हुए हैं उनके कारण लगेगा, माना रिमेनिंग डीक्यू के कारण फोर्स लग रहा होगा। तो रिमेनिंग डीक्यू के कारण जो फोर्स लग रहा होगा इस डीक्यू पर वो निकालें अगर अपन, तो डीएफ को हम ऐसे लिख सकते हैं, डीएफ बराबर क्या लिख सकते हैं अपन, DQ into E remaining. E remaining क्या है? बचे हुए सारे जितने भी चार्ज हैं उनके कारण इलेक्ट्रिक फील्ड। तो जैसे यहां समझ सकते हैं आप कि जैसे ये एक अकेला चार्ज है वन, तो इस पर टू थ्री फोर फाइव सिक्स बचे हुए जो पांच चार्ज हैं उनके कारण फोर्स लग रहा होगा, वन पर बाकी के कारण फोर्स लग रहा होगा, है ना। तो खुद के कारण तो लग नहीं रहा होगा। ऐसे ही इस डीक्यू पर बाकी जितने चार्ज हैं उनके कारण फोर्स लग रहा होगा। तो डीएफ को लिखा अपन ने, ये डीक्यू और बाकी जितने भी चार्ज हैं वो ई रिमेनिंग, ई रिमेनिंग माना electric field due to remaining charges. तो अब हमें ई रिमेनिंग पता लगाना है। ई रिमेनिंग पता लग जाए तो यहाँ डाल दे अपन डीक्यू को, तो अपन क्या लिख सकते हैं, ये जो डीक्यू है ना इसको अपन लिख सकते हैं सिग्मा, यहाँ की local charge density into DS. तो सिग्मा इंटू डीएस तो हुआ डीक्यू, और ई रिमेनिंग कितना बना, ई रिमेनिंग बराबर है, ई रिमेनिंग तो निकालना है अभी, तो ई रिमेनिंग की वैल्यू कितनी आएगी, तो उसके लिए अपन ऐसा करते हैं, देखो पॉइंट वन पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना बनेगा, ई एट पोजीशन वन, ये कितना बनेगा, तो वन पर इलेक्ट्रिक फील्ड नेट है सिग्मा बाय एप्सिलॉन जीरो।
आ, ये किस किस के कारण है? यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है ना, वो किसके कारण है? वो है एक तो डी क्यू के कारण और एक जितने भी इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज बचे हैं उन सब के कारण, तो ई रिमेनिंग के कारण। और उसके अलावा टू वाले पॉइंट पे बताओ, टू वाले पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कितना है? टू कौन सा पॉइंट है? जो कंडक्टर के इनसाइड है। तो कंडक्टर के अंदर जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है वो कितना? ज़ीरो। अब कंडक्टर के अंदर अगर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ज़ीरो है तो इसका मतलब यहाँ टू पर जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है उसको हम दो टुकड़ों में तोड़ें, एक डी क्यू और एक सारे बचे हुए चार्ज। तो डी क्यू और सारे बचे हुए चार्ज, यानी ई डी क्यू और सारे बचे हुए चार्ज का मिलाकर अगर टोटल ज़ीरो आना है तो तभी पॉसिबल है जब जितना डी क्यू का इलेक्ट्रिक फ़ील्ड हो उतना ही रिमेनिंग चार्ज का इलेक्ट्रिक फ़ील्ड हो। सिंपल वर्ड में समझने के लिए देखो, ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है यहाँ पे कि छह चार्ज यहाँ रखे हुए हैं, one two three four five six. तो बताओ सेंटर पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड कितना होगा अगर ये रेगुलर हेक्सागन है तो? तो अगर ये रेगुलर हेक्सागन है तो सेंटर पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड आया ज़ीरो। तो हम ऐसे लिख सकते हैं सेंटर पर electric field is equal to electric field due to one plus two plus three plus four plus five plus six, इन सब के कारण इलेक्ट्रिक फ़ील्ड। अब ये ज़ीरो है, अब अगर हम ई वन की वैल्यू लिखना चाहें तो बाकी सबको इधर भेजें, बाकी सबको इधर, तो माइनस टाइम हो जाएँगे। तो ई वन इक्वल टू क्या हो जाएगा? Minus times E two three four five six, यानी इन सबका मिलाकर के जो जोड़ है वेक्टर एडिशन, वो टोटल किसके बराबर आ रहा है? इसी ई वन के बराबर, मैग्नीट्यूड में और डायरेक्शन में अपोजिट, क्योंकि टोटल ज़ीरो होना है तो वन का बराबर two three four five six का। अच्छा, अगर वन और टू को इधर की तरफ़ ले आए तो वन प्लस टू का बराबर थ्री फोर फाइव सिक्स का, और तीन को ले आओ इधर, इन तीन को इधर ले आओ, तो वन टू थ्री का मिलाकर बराबर फोर फाइव सिक्स का, माइनस टाइम ऑब्वियसली मैग्नीट्यूड में सेम और डायरेक्शन में अपोजिट। तो अगर जैसे मान लो कि एक हज़ार एक चार्ज है और इस तरह से रखे हुए हैं कि किसी पॉइंट पर नेट इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ज़ीरो आ रहा है, तो one plus two plus three plus एक हज़ार एक मिलाकर बराबर ज़ीरो। अब वन को इधर छोड़ दो, बाकी सबको उधर ले जाओ, तो वन का बराबर माइनस टाइम सभी का। तो इस तरह से अपन नेट इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की वैल्यू को बोल सकते हैं। तो देखो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि वन के कारण जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है वो बराबर है two three four five six के समेशन के मैग्नीट्यूड के और डायरेक्शन में अपोजिट। ऐसे ही अगर टू पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ज़ीरो है तो यहाँ जितने भी चार्ज है, हजारों लाखों जितने भी चार्ज है, उन सबका मिलाकर के जो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है ई रिमेनिंग का और ई डी क्यू का, वो दोनों बराबर होंगे, तभी तो टू पर इलेक्ट्रिक फ़ील्ड जो है वो ज़ीरो बनेगा। तो ई डी क्यू बराबर ई रिमेनिंग आ गया, तो यहाँ डाल दें अपन ई डी क्यू बराबर ई रिमेनिंग, यानी ई डी क्यू को भी ई रिमेनिंग डाल दे, तो इसको भी लिख दिया अपन ने ई रिमेनिंग, और यहाँ पे इसको भी लिख दिया ई रिमेनिंग, इसको भी लिख दिया ई रिमेनिंग, तो क्या बन गया? ट्वाइस ऑफ़ ई रिमेनिंग बराबर सिग्मा बाय एप्सिलॉन ज़ीरो। तो ई रिमेनिंग बराबर कितना आ गया? Sigma by two epsilon zero. ये रिमेनिंग चार्जेस के कारण इलेक्ट्रिक फ़ील्ड आ गया। तो यहाँ डाल दें अपन ई रिमेनिंग, तो ई रिमेनिंग बराबर कितना हो गया? Sigma by two epsilon zero. तो यहाँ से कितना बन गया बताओ? ये हो गया sigma square by two epsilon zero into D S. अभी अपन ने क्या निकाला हुआ है? ये डीएफ। अब डीएफ निकाला हुआ है और अगर अपन अब निकालें इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर कितना बनेगा? पी इलेक्ट्रोस्टैटिक लिखना चाहें अगर अपन तो बोलो पी इलेक्ट्रोस्टैटिक कितना बन जाएगा? वो बन जाएगा ये अपन ने डीएफ निकाला है। अब अगर अपन डीएफ अपॉन डीएस निकालें तो ये है डीएफ, ये वाला। अब अपन निकालना आते हैं डीएफ अपॉन डीएस, तो डीएस को नीचे ले जाओ तो कितना हो गया यहाँ से बताओ, ये हो गया sigma square by two epsilon zero. तो पी इलेक्ट्रोस्टैटिक बराबर कितना आया, sigma square by two epsilon zero. तो डीएफ बराबर, इस डीएस को इधर भेजे तो डीएफ बराबर क्या बन रहा है, sigma square by two epsilon zero into DS. और वेक्टर फॉर्म में लिखे हैं तो ये डीएस वेक्टर। तो टोटल फोर्स अगर हमें निकालना है एफ वेक्टर बराबर, तो क्या बनेगा, इंटीग्रल ऑफ डीएफ वेक्टर बराबर integral of sigma square by two epsilon zero into DS vector. और sigma square by two epsilon zero यहाँ से बाहर ले लें तो sigma square by two epsilon zero बाहर आने के बाद क्या बनेगा, ये ये बना इंटीग्रल ऑफ डीएस वेक्टर। तो कुल मिलाकर हमने क्या जाना, कुल मिलाकर हमने जाना कि अगर किसी भी शेप का कंडक्टर हो, उसके सरफेस पर किसी पॉइंट पर अगर हमें डीएफ फोर्स लिखना है तो डीएफ फोर्स का आंसर याद रख सकते हैं अपन, डीएफ वेक्टर बराबर sigma square by two epsilon zero into DS vector. ये डीएफ का फॉर्मूला हो गया। और यहाँ प्रेशर कितना फील हो रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर, वो फॉर्मूला याद रख सकते हैं अपन, पी इलेक्ट्रोस्टैटिक बराबर sigma square by two epsilon zero. तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर आया। पढ़ा क्यों, फायदा क्या होगा इसका, फायदा ये होगा कि अब किसी भी एलिमेंट पर फोर्स अगर हमें निकालना है तो हम सीधा फॉर्मूला यूज कर लेंगे, sigma square by two epsilon zero into DS. और अगर हमें कुछ एलिमेंट का समेशन निकालना है कि हाँ, टोटल मिलाकर जैसे एक स्फीयर दे दिया, ऐसे स्फीयर दे दिया और फिर हमसे पूछा कि बताओ इसके आधे पार्ट पर यानी इतने पर टोटल फोर्स जो लग रहा होगा बचे आधे कारण वो कितना लग रहा होगा, तो बचे हुए आधे कारण जो इस पे फोर्स लग रहा होगा उन सभी डीएफ का समेशन करें। तो सभी डीएफ का समेशन माने इंटीग्रेशन करें, तो सभी डीएफ का इंटीग्रेशन करें तो कैसे करेंगे, इंटीग्रेशन में sigma square by two epsilon zero तो बाहर आ गया और इंटीग्रल ऑफ डीएस वेक्टर माना एस वेक्टर बन गया। यानी इतने पोर्शन का अगर आप एस वेक्टर माना एरिया वेक्टर लिख दें तो इससे आप फोर्स वेक्टर की वैल्यू पता लगा सकते हैं, यानी इस पर टोटल कितना फोर्स लग रहा है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर का फॉर्मूला क्या है, P electrostatic equal to sigma square by two epsilon zero. और फिर डीएफ बाई डीएस है ये तो, और डीएफ निकालना है तो डीएस को उधर भेज दो, तो डीएफ बराबर कितना हो जाएगा, sigma square by two epsilon zero into DS. तो इसका यूज करके एग्जाम्पल करते हैं अपन। तो आ, ये क्वेश्चन जो आया था आ, उसके लिए हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर पढ़ा कि अगर एक स्फीयर है, कंडक्टिंग स्फीयर, इस पे कुछ चार्ज है, sigma charge density radius R है, तो हाफ ने दूसरे हाफ पर कितना फोर्स लगाया। तो देखो आ, ये जैसे कोई एलिमेंट लें तो इस पर डीएफ की डायरेक्शन इस तरह से होगी, और ऐसे कैसे ही सिमेट्रिकली एक और एलिमेंट इधर की तरफ लें तो यहाँ पर डीएफ की डायरेक्शन ऐसे इस तरफ होगी, और ऐसे इधर की तरफ लें तो डीएफ ऐसे होगा।
और ऐसे इधर की तरफ ले तो डी एफ ऐसे होगा। तो सबने एक दूसरे को कैंसिल कर दिया तो ओवरऑल तो फोर्स जीरो है। लेकिन अगर हमें पता लगाना चाहें कि बताओ कि इस पर आधे पर कितना लगा, तो अब आधे पर तो कैंसिल नहीं होने वाला, क्योंकि आधे पर जैसे इसके दो कंपोनेंट करें तो जुड़ जाएंगे, ये जरूर कैंसिल हो जाएंगे। लेकिन हाफ पर देखें अगर अपन तो इधर वाले जितने भी एलिमेंट हैं सारे तो जुड़ जाने वाले हैं टोटल फोर्स निकालने के लिए। तो टोटल फोर्स कितना आने वाला है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेशर का फॉर्मूला याद होने से हम सीधा इसका यूज करके आंसर निकाल सकते हैं। तो अभी अपन ने लिखा डी एफ वेक्टर बराबर sigma square by two epsilon zero into D S vector, और टोटल फोर्स वेक्टर अगर हमें निकालना है तो इसका वेक्टर एडिशन करें अगर अपन, तो इसमें से sigma square by two epsilon zero तो बाहर आ गया और सारा डी एस वेक्टर मिला करके और एस वेक्टर बन गया। तो हेमिस्फीयर का जो एस वेक्टर है वो कितना बनेगा वो अपन ने फ्लक्स के दौरान देख लिया, हेमिस्फीयर एच एस हेमिस्फीयर। तो हेमिस्फीयर का एस स्केलर तो होता है टू पाई आर स्क्वायर और एस वेक्टर जो है वो कितना होता है पाई आर स्क्वायर, है ना। तो हेमिस्फीयर का एस स्केलर निकालना है, ये जैसे हेमिस्फीयर है तो इसका एस स्केलर तो pi r square, S vector निकालना है तो उसका आसान तरीका देखो, जैसे मान लो कि यहां से एक इलेक्ट्रिक फील्ड है यहाँ पे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आया था ई इंटू पाई आर स्क्वायर। अब मैं इसको डिस्क से बंद कर दूं तो बताओ फिर इसमें से फ्लक्स कितना बनेगा टोटल मिला करके जीरो। अब टोटल फ्लक्स जीरो है तो जितना इसमें से जा रहा है ये प्लस है तो उतना इसमें से माइनस होना चाहिए। तो इसका तो पता है अपने को ई इंटू पाई आर स्क्वायर, तो इसका भी ई इंटू पाई आर स्क्वायर, इसका मतलब जितना एरिया वेक्टर इसका है ये बंद करने के लिए हमने जितना पोर्शन यूज किया है वही इसका एरिया वेक्टर हो गया हेमिस्फीयर का। यानी कहने का मतलब ये है कि जैसे ये स्फीयर है और अगर आपको ये वाला एरिया पता है, ये वाला एरिया कितना है, तो इसका एरिया वेक्टर पता लग गया। एप्पल है जैसे आपने उसको बीच में से यहां से काट दिया एप्पल को, तो यहां से काट दिया बीच में से अगर आपने एप्पल को, तो वो जो डिस्क वाला पोर्शन बना ना, इतना पोर्शन ये डिस्क वाला, वही इसका एरिया हो गया इसका। तो, आ, ये जो, अ, एरिया वेक्टर है हेमिस्फीयर का वो बना पाई आर स्क्वायर, फ्लक्स में भी निकाला था अपन ने, तो ये फोर्स की वैल्यू आ गई। ये सिग्मा के टर्म्स में आंसर आया है। अगर इसी क्वेश्चन में क्यू के टर्म्स में पूछा होता तो सिग्मा की वैल्यू अपन क्या डाल देते, Q upon four pi R square. तो प्रोपोर्शनलिटी पूछी थी एक बार जैसे इसकी, तो अगर सिग्मा गिवन है तो फोर्स किसके प्रोपोर्शनल आ गया, आर स्क्वायर के, इफ सिग्मा इज गिवन, अगर सिग्मा दिया हुआ है तो। और अगर क्यू दिया हुआ है तो यहां क्या लिख दोगे आप, Q upon four pi R square, एक पाई आर स्क्वायर कट जाएगा, एक पाई आर स्क्वायर पर बचा रह जाएगा, तो जो फोर्स की वैल्यू है वो आर स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आ गई, अगर कब के लिए, इफ क्यू इज गिवन, अगर क्यू दिया हुआ है तो। अब इसी क्वेश्चन में ना, अगर ये तो अपन ने बीच में से काटा, बीच में से यहां से, अगर बीच की जगह थोड़ा साइड से काटेंगे तो फिर कितना फोर्स लग रहा होगा ये पता लगाना है। जैसे अपने को, जैसे मान लो कि एक स्फीयर है ऐसे यहां से, और सेंटर से कुछ डिस्टेंस पर यहां से कट कर दिया अपन ने यहां से, तो अब इतने पोर्शन ने इस पर कितना फोर्स लगाया होगा ये पता लगाना है। तो ये पोर्शन कट करने के बाद जैसे यहां से डिस्टेंस दे रखी है अपने को कुछ आर बाई टू, और इस सेंटर से डिस्टेंस है आर, तो ये वाली जो रेडियस है ये पता लगा सकते हैं अपन, ये है स्मॉल are, अभी पता लगा सकते हैं। तो ये जो डिस्क बनेगी, ये वाली डिस्क, इसका एरिया कितना बन जाएगा, This pi R square. तो फोर्स की जो वैल्यू बन जाएगी वो कितनी बन जाएगी, इस पर फोर्स, इस पर कितना बन जाएगा फोर्स की value, sigma square by two epsilon zero into pi into R square. और ये जो आर है इसकी वैल्यू बता सकते हैं अपन कितनी हो जाएगी, ये, ये ट्रायंगल देखो, इस ट्रायंगल में ये है आर बाई टू, ये है आर, तो ये आर कितना हो जाएगा, R square minus R square by four. ये small R square is equal to R square minus R square by four, वो यहाँ डाल देंगे तो इससे फोर्स पता लग जाएगा। तो यानी ऐसा नहीं कि सिमेट्रिकली काटा, यहाँ साइड से काटा तो भी हम बता पाए, ये वाला एरिया अगर हमें पता था, ये वाला एरिया अगर हमें पता था तो हम इस पर लगने वाला फोर्स की वैल्यू बता पाए। ये है इसका एग्जाम्पल। कंडक्टर के कुछ सवाल हैं। Exercise one part one section J, part two section J, one part three का question number one, two part one का टू और eleven to twenty one, two part two का nineteen and twenty, two part three का fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, two part four का one two three seven eight nine. इसके अलावा थ्री पार्ट वन और पार्ट टू में भी कुछ सवाल हैं, पर पहले आप ये करें, अगली क्लास में बचा हुआ होमवर्क।